Hi everyone, welcome to Think It Logical. Thank you so much for appreciating our videos. तो आज इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाले हम AVL trees के बारे में। इसके अंदर हम अच्छे से एनालाइज करेंगे कि क्या प्रॉब्लम्स थी BSTs के साथ में और क्यों एक बैलेंसिंग चाहिए होती है किसी भी ट्री के अंदर, ये बैलेंसिंग फैक्टर होता क्या है। उसके बाद हम देखेंगे जो AVL trees है उनकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या होती है। फिर उसके बाद देखेंगे कि AVL tree के अंदर डेटा डालने के लिए कौन कौन से स्टेप्स फॉलो करे जाते हैं, कैसे वन बाई वन हम उसके अंदर डेटा डालेंगे, क्या रूल्स हैं जिनको हम फॉलो करते हैं AVL tree के अंदर डेटा डालने के लिए। उसके बाद हम डिस्कस करेंगे AVL tree के अंदर से कोई भी नोड कैसे डिलीट करी जाती है। उसके बाद उसका अगर बैलेंस खराब हो जाता है तो हम उसके बैलेंस को कैसे एडजस्ट करते हैं। ये सारे काम हम स्टेप बाय स्टेप करेंगे और जो भी रूल्स उसके अंदर अप्लाई होंगे उन सबको लगा के देखेंगे। उसके बाद हम देखेंगे इसकी complexity with various tree structures के साथ में और देखेंगे कि ये कितना अच्छा आउट परफॉर्म करता है। तो वीडियो में बहुत कुछ मिलने वाला है, बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है। आप AVL tree के गुरु होने वाले हैं इस वीडियो के अंदर, तो ध्यान से देखिए इस वीडियो को और हर एक कॉन्सेप्ट को बहुत बारीकी से समझिए। तो इससे पहले आप वीडियो के अंदर खो जाएं, हमारी वीडियो को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और ये बेल आइकन जरूर दबा दीजिए जिससे कि ये वीडियो और प्रमोट हो सके और भी ज्यादा लोगों तक पहुंच सके। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज है, कोई भी सजेशन है तो उसको हमारे कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर डाल दीजिएगा। हम उनको बहुत अच्छे से केटर करते हैं और आपकी हर एक क्वेश्चन को सुनकर, समझकर और आपके हिसाब से एक अच्छे आंसर्स आपको प्रोवाइड करते हैं। अगर आप चाहते हैं कोई सजेशन देना जो हम अगली वीडियो के अंदर लेकर आए तो डेफिनेटली उसको कमेंट बॉक्स के अंदर डालिए। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी वीडियो को। तो चलिए सबसे पहले ये समझ लेते हैं कि AVL trees की जरूरत ही क्यों पड़ी, ऐसी क्या प्रॉब्लम थी BSTs के अंदर, binary search trees के अंदर, जिसकी वजह से AVL trees की जरूरत पड़ गई। तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम हमने लास्ट वीडियो के अंदर हमने देखी थी। अगर आपने नहीं देखी हमारी BST की वीडियो तो उसको जरूर जाके देखिए, मैंने उसको पिन कमेंट कर दिया है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर भी डाल दिया है। उस वीडियो को जरूर देखिए तब से कि आप रिलेट कर पाए BSTs कैसे बन रहे हैं एंड BSTs के अंदर क्या प्रॉब्लम थी और उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हम AVL tree पर क्यों आए हैं। ठीक है, मैं इन शॉर्ट में उसको आपको बता देता हूं कि BSTs के साथ क्या प्रॉब्लम थी। तो BSTs का मेन प्रॉब्लम ये थी कि अगर हमारे पास में ट्री एक साइड से हैवी हो जाता है, एक ही साइड में अगर डेटा डलता जाता है, एक ही साइड में डलता जाता है, तो हमारी जो उसकी परफॉर्मेंस है वो ऑर्डर ऑफ लॉग एन नहीं रह पाती है, वो हमारी परफॉर्मेंस ऑर्डर ऑफ एन तक पहुंच जाती है। तो ये एक बड़ा ड्रॉबैक था कि अगर हम किसी भी ट्री को तो बनाते जा रहे हैं, हम उसको बनाए थे इसलिए था कि हम उसको एन लेवल तक ही बस उसको ट्रेवर्स करेंगे और डेटा बहुत क्विकली लेकर आ जाएंगे, बट हम उसको अब एन जो इसकी हाइट है वहां तक इसको ट्रेवर्स नहीं कर पा रहे हैं, एन लेवल तक उसको ट्रेवर्स नहीं कर पा रहे हैं। रादर मैं उसके अंदर एक ही साइड के अंदर डेटा डालता जा रहा हूं। ऑल्दो ये हर एक लेवल है बट ये level is equal to number of the nodes जो हमारे पास में है। तो इसकी वजह से क्या हो जाएगा कि जो मेरी डेप्थ होगी किसी भी ट्री की वो बहुत ज्यादा हो जाएगी। तो ये जो प्रॉब्लम थी, इसकी जो हाइट है, इसकी हाइट जो है हमारे पास में, अगर कोई भी ट्री है अगर वो बैलेंस्ड वे के अंदर चल रहा है तो उसकी जो हाइट है वो कंपेरेटिवली कम होगी अगर वो एक साइड में ही ग्रो होता जा रहा है। तो इससे जो हमने अचीव करना था अपनी परफॉर्मेंस को उसको हम अचीव नहीं कर पा रहे थे। इस वजह से हमें बैलेंसिंग फैक्टर की जरूरत पड़ गई थी। मतलब अगर हमारे पास में कोई एक ट्री है जो इस तरह से मूव कर रहा है, इस तरह से चल रहा है, अगर इस तरह से चल रहा है तो हमें क्या करना पड़ेगा, इसको बैलेंस करना पड़ेगा। इसको कुछ इस तरह से मूव करके हमें ये ट्री इस तरह से बनाना पड़ेगा, ठीक है ना, लेट्स से लाइक दिस, इस तरीके से हमें इस ट्री को बनाना पड़ेगा, जिससे कि हमारे पास में जो नंबर ऑफ ट्रेवर्सल्स हैं जो इसको ढूँढने के लिए वो हमारे पास में कम हो जाए और हमारा ये ट्री जो है आउट परफॉर्म करने लग जाए और रिजल्ट्स काफी अच्छे से देने लग जाए, ठीक है। तो इसी के बेसिस पर, इसी जो बैलेंसिंग की प्रॉब्लम थी, इसी प्रॉब्लम की वजह से जो हमारी लुकअप थी वो भी हमारे पास ऑर्डर ऑफ एन हो रही थी, इंसर्ट भी हमारी ऑर्डर ऑफ एन हो रही थी और डिलीट भी हमारी ऑर्डर ऑफ एन हो रही थी। तो ये हमारे साथ में इस टाइम पर प्रॉब्लम आ रही थी। तो इस चीज को, प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हम लेकर आए थे AVL trees को। AVL trees क्या करते हैं, वो ऑटोमेटिकली जैसे ही हाइट हमारी इम्बैलेंस होती है ड्रास्टिकली, तो वो ऑटोमेटिकली अपने आप को बैलेंस कर लेता है और अपनी नोड्स को इस हिसाब से शिफ्ट कर लेता है कि हमारे पास में हमेशा जो हमारी परफॉर्मेंस हो वो ऑर्डर ऑफ लॉग एन ही आए। तो ठीक है, ये चीज हमारे पास में ये गारंटी करता है AVL tree कि कोई भी केस हो उस केस के अंदर ये हमेशा लॉग एन के अंदर ही में डेटा लाकर देगा, चाहे उसके अंदर कोई भी ऑपरेशन करना, चाहे वो इंसर्ट हो, डिलीट हो, लुकअप हो, कोई भी मेथड हो, उसके अंदर वो order of log n time के अंदर ही लाकर दे देगा। But in case of BSTs भले ही वो बहुत अच्छा ह्यूरिस्टिक अप्रोच के साथ काम कर रहे थे, बट स्टिल उनके अंदर जो रिजल्ट हमारे पास में आ रहा है वो ऑर्डर ऑफ एन आ रहा है in case of worst scenario. Although ये सिनेरियोज बहुत कम होते हैं, हमारे ट्री हिसाब से बनते नहीं है, बट इन केस ऐसा अगर डेटा हमारा वन पास बन गया और हमारा ट्री ने ऐसा स्ट्रक्चर ले लिया तो वो ऑर्डर ऑफ एन टाइम लेगा, ना कि order of log n time, ठीक है। तो चलो अब ये सबसे पहले ये जान लेते हैं, AVL tree को समझने से पहले ये जान लेते हैं कि ये बैलेंसिंग क्या है। सबसे पहले हम बैलेंसिंग समझते हैं और उसके बाद में आगे बढ़ते हैं और AVL trees को इंट्रोड्यूस करते हैं। तो सबसे पहले हम ये समझ लेते हैं कि ये balance factor है क्या। देखो, balance factor किसी भी AVL tree का क्या बोलता है कि जो मेरा लेफ्ट सब ट्री है, ठीक है, एलएसटी है मेरा, और जो मेरा राइट सब ट्री है, ये दोनों जो हैं इनकी जो हाइट है मेरे पास में, उनका जो डिफरेंस है, ठीक है ना, उनका जो डिफरेंस है मेरे पास में, वो मेरे पास में मैक्सिमम ये होना चाहिए जीरो, माइनस वन या वन। नई बात क्लियर हो पा रही है? तो कहने का मतलब ये है, अगर मैं एक ट्री बनाता हूं, लेट से मेरे पास में ये एक ट्री है, इस ट्री में इसके नीचे कोई यहाँ पर सब ट्री नहीं है यहाँ पर, ठीक है ना, यहाँ पर अगर कोई सब ट्री नहीं है तो यानी कि इसका लेफ्ट हैंड साइड का सब ट्री की हाइट कितनी होगी, जीरो होगी, ठीक है ना। ये हमारे पास में जो हमने लेफ्ट हैंड सब ट्री है और right hand side sub tree की जो हाइट है, तो लेफ्ट की हमारे पास में जीरो हो गई और राइट की हमारे पास में जीरो हो गई, तो अगर इनका डिफरेंस निकालते हैं तो वो भी जीरो आएगा। तो यानी कि यहाँ पर जो इसके अंदर जो हमारे पास में balance factor आएगा, balance factor जीरो आ जाएगा। ये चीज दिक्कत नहीं कर रही कोई भी, हम हमारे पास ये अलाउड है कि हम हमारे पास में अगर जीरो balance factor है तो उस केस के अंदर वो ट्री हमारा बैलेंस्ड है, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही है, ठीक है। दूसरा केस क्या होगा, सेम सिनेरियो हम इधर भी चेक कर लेते हैं। इधर भी हमारे पास में जो लेफ्ट हैंड का सब ट्री है उसकी हाइट जो है जीरो है, और जो राइट हैंड का सब ट्री है उसकी भी हाइट जीरो है। दोनों का डिफरेंस जो हमारे पास में क्या आएगा, जीरो आएगा। तो यानी कि यहाँ पर भी हमारे पास में बैलेंसिंग फैक्टर जीरो है, इसमें हमारे पास में कोई प्रॉब्लम नहीं आनी है, क्योंकि हमारे पास ये चीज क्लियर दिखा रखी है कि हम जीरो अलाउड है हमारे पास में, कोई दिक्कत की बात नहीं है, जीरो हमने चेक कर लिया। चलो आगे बढ़ते हैं। दूसरा सिनेरियो हम ये देख लेते हैं। अब हम यहाँ पर बैलेंसिंग फैक्टर को चेक करते हैं कि यहाँ पर बैलेंसिंग फैक्टर क्या होगा। जो इसका लेफ्ट हैंड सब ट्री है उसकी हाइट है मेरे पास में वन, ये मेरा इसका लेफ्ट हैंड सब ट्री हो गया, इसके अंदर एक, एक लेवल है यहाँ पर ये, ठीक है। और जो इसका राइट हैंड सब ट्री है इसकी हाइट कितनी हो गई, इसकी भी हाइट वन हो गई है, ठीक है। दोनों का अगर डिफरेंस निकालते हैं तो बैलेंसिंग फैक्टर मेरे पास क्या आ जाएगा, जीरो। तो इसके अंदर बैलेंसिंग फैक्टर मेरे पास में जीरो आ गया। तो यहाँ पर भी हमारे पास में कोई भी बैलेंस फैक्टर में हमारे पास में कोई दिक्कत नहीं है। तो एक काम करते हैं कि यहाँ से अब नेक्स्ट बढ़ाते हैं और थोड़ा लेवल बढ़ाते हैं। हमने तीनों सिनेरियो चेक कर लिए कि जब हमारे पास बैलेंसिंग फैक्टर जीरो था तो हमारे पास में इन केसेस के अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही है। अब आगे बढ़ते हैं और ये चेक करते हैं कि अगर हमारे पास बैलेंसिंग फैक्टर चेंज होता है। लेट्स से मैंने एक नोड यहाँ पर ऐड करी और यहाँ पर मैंने ऐड कर दिया एक्स, भाई नंबर थोड़े छोटे हैं इसलिए मैंने एक्स यहाँ पर यूज कर रहा है, तो समझ जाना आप, ठीक है ना। मैंने एक नोड ऐड करी है यहाँ पर, जैसी ऐड करी है तो इसका बैलेंसिंग फैक्टर क्या होगा, लेफ्ट हो गया वन माइनस राइट हो गया जीरो, तो यहाँ पर हो गया वन इसका बैलेंसिंग फैक्टर। वन के अंदर हमारे पास में कोई केस कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है, ठीक है ना। यहाँ पर अगर इसका बैलेंसिंग फैक्टर चेक करते हैं तो यहाँ पर इसकी लेफ्ट की जो हाइट हो गई है वो कितनी हो गई टू, और राइट की हाइट हो गई है वन, तो यहाँ पर बैलेंसिंग फैक्टर कितना आ गया वन। यहाँ पर भी कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है क्योंकि वन हमारा अलाउड है यहाँ पर, तो यानी कि इस वाले केस के अंदर भी हमारे बैलेंसिंग फैक्टर में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। आगे बढ़ते हैं, आगे इसके अंदर क्लिक करते हैं और एक और नोड यहाँ पर ऐड करते हैं लेफ्ट हैंड साइड के अंदर। लेट से मैं एक और नोड ऐड करता हूँ, यहाँ पर डालता हूँ मैं वाई, ठीक है ना। मैंने वाई नोड डाली। अब वाई नोड डालते ही हम यहाँ पर चेक करते हैं कि इस लेवल पर बैलेंसिंग फैक्टर कितना होगा, zero minus zero equal to zero, कोई दिक्कत नहीं। इस लेवल पर हमारे पास में बैलेंसिंग फैक्टर कितना होगा, लेफ्ट मेरे पास में वन है और राइट मेरे पास में जीरो, तो कितना बैलेंसिंग फैक्टर हो जाएगा वन, ठीक है। इस केस में बैलेंसिंग फैक्टर कितना होगा हमारे पास में, लेफ्ट हमारे पास में हो जाएगा टू और राइट मेरे पास में कितना हो जाएगा यहाँ पर जीरो, यानी कि टू। अब आ गया हमारे पास में बैलेंसिंग फैक्टर टू, ठीक है ना। ये बैलेंसिंग फैक्टर मेरे पास में आया है, ये बैलेंसिंग फैक्टर इस रेंज के अंदर नहीं है तो ये अलाउड नहीं है, ठीक है। यानी कि मेरा इस नोड को ऐड करने के बाद में मेरा जो ये ट्री है वो इम्बैलेंस हो गया है। समझ में आया कि हम बैलेंसिंग फैक्टर कैसे चेक कर रहे हैं और बैलेंसिंग फैक्टर से हमें पता क्या चल रहा है। जब भी मेरा ट्री का बैलेंसिंग फैक्टर इस रेंज से बाहर जाएगा, जीरो माइनस वन और वन की रेंज से बाहर जाएगा, उस केस के अंदर मेरा ट्री इंबैलेंस माना जाएगा और इस सिनेरियो के अंदर जिस भी नोड का बैलेंसिंग फैक्टर खराब हुआ है उस नोड पर हमें कोई ना कोई ऑपरेशन करना पड़ेगा और यहां पर ही हमारा ट्री को बैलेंस करना पड़ेगा। अब वो ऑपरेशंस क्या होते हैं और रूल्स क्या होते हैं उसको हम विद example समझेंगे बहुत डिटेल के अंदर। अभी ये समझना जरूरी है कि हमें यहां पर इस जगह पर हमें कोई ना कोई ऑपरेशन करना पड़ेगा अपना इस नोड को या इस ट्री को बैलेंस करने के लिए। ये बात समझ में आ गई है। और ये किसके बेसिस पे आता है, हमारे पास में बैलेंसिंग फैक्टर के बेसिस पर, ठीक है। ये बात समझ में आ गई है। अब एक चीज समझने वाली बात यहाँ पर क्या है, सबसे बड़ी क्वेश्चन हमारे दिमाग में ये भी आ रहा होगा कि भाई ये ही क्यों रेंज क्यों अलाउड है, ये भाई जीरो माइनस वन या वन ही क्यों बोल रहे हो आप, जीरो क्यों नहीं बोल रहे भाई? आपका बैलेंस तो कब भी तब भी खराब हो गया ना। अगर आप यहाँ पर देखोगे, इस केस को देखते हो, अगर मेरा मैंने यहाँ पर एक्स डाला था, एक्स डालते ही यहाँ पर क्या हुआ, बैलेंस खराब हो गया भाई, एक सेट हैवी हो गया, एक सेट कम हो गया। तो हमने भाई जीरो क्यों नहीं रखा? देखो भाई जीरो इसलिए नहीं रखा, लॉजिकल सोच के देखो यार, हम बहुत लॉजिकल काम कर रहे होते हैं, लॉजिकल सोच रहे होते हैं, लॉजिकल सोच के देखो इसके अंदर यहाँ पर क्या हुआ, अगर मैं इसमें जीरो की वेरिएंस रखता हूं तो उसके अंदर क्या होगा, मैं कोई भी नोड कहीं भी ऐड करूंगा वो कह देगा कि भाई बैलेंस खराब हो गया, चेंज करो, बैलेंस खराब हो गया। इवन वो उसको ग्रो ही नहीं करने देगा। मतलब नोड डालने का मतलब है मैंने कोई भी एक नोड इसके अंदर ऐड करी, वो नोड ऐड करने का मतलब है मेरा ट्री बैलेंस खराब हो गया, अब उसको रिफैक्टर करते रहो। तो वो सब कुछ को बचाने के लिए हमें ये अलाउड करना पड़ेगा यार, एटलीस्ट एक नोड तो डल जाए यहाँ पर, ठीक है ना। अगर हम कोई भी एक नोड ही नहीं डाल पाएंगे, यानी कि जैसी मैंने यहाँ पर एक नोड डाली, बैलेंसिंग फैक्टर की टॉलरेंस मेरे पास में मात्र जीरो है, कोई और अलाउड नहीं है, तो वो तो कह देगा भाई मैं नोड को डालने ही नहीं दूंगा, मेरा यहाँ पर ऑलरेडी जो ये ट्री था ये ऑलरेडी बैलेंस था, ठीक है ना, तो मैं नई नोड क्यों डालने दूं, मैं डालने नहीं दूंगा क्योंकि वो अलाउड ही नहीं है। यहाँ पर मेरे पास में इसका जो बैलेंसिंग फैक्टर जीरो है, इसका भी जीरो है, इसका भी जीरो है, मेरा ट्री एकदम स्टेबल बैठा हुआ, मैं इसके अंदर कोई छेड़छाड़ ही नहीं करने दूंगा। जैसे ही मैं ये नोड डालूंगा मेरा इसका बैलेंसिंग फैक्टर वन हो जाएगा, मैं अलाउड ही नहीं करूंगा उसको डालना, ठीक है ना। तो यानी कि एटलीस्ट एक नोड वो डाल सके नेक्स्ट लेवल में जाने के लिए। अगर मेरा जो ये सब ट्री है ये फुल हो जाता है उस केस के अंदर अगर मुझे नेक्स्ट लेवल पर जाना है तो अगर वो एक नोड हमें उसमें अलाउड करे डालने के लिए, तो इसलिए एक वेरिएशन हमारे पास में प्लस माइनस वन का मैंने उसमें ऐड कर दिया है अलोंग विद जीरो, ठीक है। ये बात समझ में आ रही है, ये बहुत लॉजिकल बात है, ज्यादा इसका कॉम्प्लिकेशन नहीं है, बट सिंपल समझाने के लिए ये है कि मैंने वेरिएशन इसलिए डाला है ताकि मैं एटलीस्ट एक नोड उसके अंदर ऐड कर सकूं। ये बात क्लियर हो गई है। इसलिए हमारी जो रेंज है वो है zero plus one and minus one. ये बात क्लियर हो गई आपको।
बैलेंसिंग फैक्टर आपको एकदम क्लियर हो गया है। इसके अंदर थोड़ी टर्मिनोलॉजीज हैं, उनको समझ लेते हैं। तो पहली टर्मिनोलॉजी मेरे पास में जो आ जाती है वो ये आ जाती है कि left heavy, ठीक है ना, यानी कि balancing factor greater than zero. Greater than का मतलब left hand side minus right hand side, ठीक है ना। तो यानी कि लेफ्ट साइड के अंदर ज्यादा नोड है, अगर कोई भी कोई भी वैल्यू जीरो से बड़ी आएगी तो इसका मतलब क्या होगा कि वो जो है लेफ्ट साइड उसकी हमेशा ज्यादा है, हैवी है। तो यानी कि अगर कोई भी ट्री जिसके अंदर लेफ्ट साइड के अंदर हमारे पास में एक्स्ट्रा नोड आ जा रही है उसको हम left heavy कह देंगे, ठीक है ना। बैलेंसिंग फैक्टर अगर हमारे पास में ग्रेटर देन जीरो आ रहा है तो मतलब वो left heavy है, मतलब वो लेफ्ट की साइड में ज्यादा नोड है। वो एक ही नोड भले ही फालतू हो लेकिन वो left heavy हो गया, ठीक है ना। या फिर हम जैसे कोई भी नई नोड ऐड कर रहे हैं और वो लेफ्ट साइड में ऐड कर रहे हैं, तो यानी कि वो जो लेफ्ट नोड हमारे पास में आई है, जो उसमें ऐड हुई है, उसने उस ट्री का बैलेंस खराब कर दिया, लेफ्ट साइड उसको हैवी कर दिया है। तो अब मुझे उसके अंदर कोई ना कोई ऑपरेशन करना पड़ेगा, इसको हम रोटेशंस कहते हैं। कोई ना कोई ऑपरेशन करना पड़ेगा जिससे मैं उसका बैलेंस बनाऊं और वापस लेकर आ जाऊं, ठीक है ना। ये काम मुझे करना पड़ेगा। तो ये क्या होता है, left heavy, अगर हमारे पास में इधर से बड़ी है। दूसरी टर्मिनोलॉजी मेरे पास आ जाती है भाई right heavy की। right heavy का मतलब समझ में आ गया कि यहाँ पर यहाँ पर मैंने जो है नई नोड वाइना डालती चल डालता चला जा रहा हूं, तो मेरे पास में ट्री जो है right heavy होता जा रहा है। ये बात समझ में आ रही है, ठीक है ना। सेम वही है, अगर मेरे पास में हमारे balancing factor less than zero है, यानी कि लेफ्ट माइनस में राइट, तो कोई भी जो वैल्यू आएगी वो हमेशा नेगेटिव ही आएगी, ठीक है। नेगेटिव वैल्यू आने की वजह से हमारे पास में वो क्या हो जाएगा, वो right heavy हो जाएगा। तो अगर बैलेंसिंग फैक्टर मेरा जीरो है, उस केस के अंदर हमारे को ये साफ बता रहा है कि मेरा ट्री बैलेंस्ड है, मुझे कोई छेड़छाड़ करने की जरूरत नहीं है। इसके अंदर जो ऑपरेशंस मैं बोल रहा हूं कि यार कुछ ना कुछ काम करना पड़ेगा, कुछ ना कुछ ऑपरेशंस करने पड़ेंगे, उसको हम रोटेशंस कहते हैं, ठीक है ना। तो हम इसके अंदर क्या होता है, मान लो हमारे पास में कि ये ट्री है, इस ट्री के अंदर हमने कुछ चीज यहाँ पर ऐड करी या यहाँ पर ऐड करी, तो ये कुछ इस तरीके से उसको रोटेट करेगा। जैसे यहाँ से इसको रोटेट कर दिया उसने, रोटेट करने के बाद तो ट्री कुछ इस तरीके से बन जाएगा, ठीक है ना। तो उसने क्या करा, यहाँ से भी बैलेंस हो गया और यहाँ से भी बैलेंस हो गया। तो ये रोटेशंस हम इसके अंदर, इसकी नोड्स के अंदर करते हैं। रोटेशंस करने की वजह से जो हमारी कॉस्ट लगती है इसके अंदर वो कांस्टेंट लगती है, यानी कि बेसिकली कुछ नोड्स के अंदर चेंज करिए। जैसे आपने Linked List के अंदर देखा था, हम उसके अंदर उसके पॉइंटर्स के साथ बस खिलवाड़ कर रहे होते हैं, उनको आगे पीछे लगा रहे होते हैं, चेंज कर रहे होते हैं और हमारा काम हो जाता है। अगर आपने Linked List हमारी नहीं देखी है तो Linked List भी मैं यहाँ पर पिन कमेंट कर रहा हूँ, आप हमारी उस वीडियो को जाकर देखिए और इस कॉन्सेप्ट को समझ लीजिए, जिससे कि आप इसको देखने में कंफ्यूज ना हो, ठीक है। हम सिर्फ और सिर्फ पॉइंटर्स के साथ खेल रहे हैं, इसकी वजह से यहाँ पर कांस्टेंट टाइम लग रहा है, तो यानी कि रोटेशंस का टाइम हमारा कांस्टेंट रहेगा, ओनली जो टाइम लगने वाला है हमारे पास में वो ट्रेवर्सल का ही लगने वाला है, ठीक है ना। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो चलिए बीएसटीज की प्रॉब्लम समझकर बैलेंसिंग फैक्टर को जानते हुए तो हम आगे चलते हैं और अपने AVL trees के बारे में समझते हैं कि AVL trees क्या होते हैं, ठीक है ना।
AVL trees उसी का आउटपुट है, हमारा एक टाइप का BST ही है, Binary Search Tree ही है, बस ओनली बैलेंसिंग फैक्टर का कॉन्सेप्ट उसने ऐड करा है, जिससे हमारे ट्री का साइज जो है वो बैलेंस रहे, उसकी हाइट जो है वो बैलेंस रहे, जिससे हमारी परफॉर्मेंस इंप्रूव हो जाए। ये एक तरीके का बाइनरी ट्री ही है, इसका एडवांस वर्जन है जिसके अंदर हमने कुछ एडिशनल लॉजिक लगा दिए हैं, जो कि क्या है हमारा बैलेंसिंग फैक्टर, जो आप अभी देख भी चुके हो। और इस सब होने की वजह से, बैलेंसिंग होने की वजह से उसका लुकअप टाइम भी ऑर्डर ऑफ लॉग एन हो गया है, इंसर्ट टाइम भी ऑर्डर ऑफ लॉग एन हो गया और डिलीट टाइम भी ऑर्डर ऑफ लॉग एन हो गया है। ठीक है, अगर आप ये चीज नहीं समझ पा रहे हैं कि ऑर्डर ऑफ लॉग एन कैसे हुआ है, तो हमारी एक बार ये BST वाली वीडियो जाकर देखना, बाइनरी सर्च वाली ट्री वाली वीडियो जाकर देखना, इसके अंदर पूरे अच्छे तरीके से समझा रखा है। एक बार शॉर्ट के अंदर मैं आपको बता देता हूं कि कैसे इसकी हाइट और नंबर ऑफ नोड के अंदर रिलेशन है, वो मैंने इसके अंदर समझा रखा है, आप वहां पर जाके देख सकते हैं और बेटर वे में समझ सकते हैं। ठीक है, मैंने पिन कर दिया है और हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर भी डाल दिया है। तो चलिए एक बार ये देख लेते हैं कि इनके बीच में रिलेशन क्या है। देखो हमारे पास में नोड एंड हाइट के बीच में रिलेशन क्या है। नोड का मतलब क्या है, कितने एलिमेंट हो गए, और हाइट का मतलब क्या है, ट्री की हाइट कितनी हो गई। ठीक है ना, तो नोड यहाँ पर एक नोड है, तो यानी कि इसकी जीरो हाइट के ऊपर एक एलिमेंट है, तो हम इसको कुछ इस तरीके से लिखते हैं two raise power zero. Second height के ऊपर जब दो हाइट है तो हमारे पास में दो एलिमेंट हैं, तो इसको कैसे लिख सकता हूँ, टू रेस पावर वन भी लिख सकता हूँ। और जब हमारे पास में तीन हाइट है तो उसके अंदर हमारे पास चार एलिमेंट है, यानी कि मैं इसको कैसे लिख सकता हूँ, टू रेस टू पावर टू भी लिख सकता हूँ। ये बात समझ में आ गई। इस तरीके से अगर मेरे पास में एच हाइट होगी तो मेरे पास में टोटल कितने यहाँ पर नंबर ऑफ नोड्स होंगे, two raise to power h होंगे मेरे पास में। ये चीज क्लियर हो रही है। तो यहाँ पर ही हमने क्या किया था, यहाँ पर इसका लॉग निकाला था, log of h equal to log of two of h, base मैंने टू लिया था, ये दोनों यहाँ से हट गए थे और आउटपुट मेरे पास क्या आ गया था, h equal to log to the base two of h, ठीक है ना, एन सॉरी एन है, ये ये एन है हमारे पास में, ठीक है ना। तो मेरे पास में ये ये फिगर आ गई थी, यहां से मेरे पास में ये लॉग एन आया हुआ है, ठीक है ना। एच या एन, एच मैंने इस हाइट पर नोड थे और एन जो है एनथ एलिमेंट पर जो नोड हो गई, ठीक है, ये वो वाला एन है कि अगर मेरे पास में ट्री में एन नोड है तो इसके अंदर मुझे उसको ट्रेवर्स करने में, उसको ढूंढने में लॉग एन हाइट तक ही जाना पड़ेगा, ठीक है ना, क्योंकि एन एंड एच का रिलेशन है। तो जो लॉग एन है ये क्या चीज है, ये हाइट ऑफ द ट्री है। तो सीधी सी बात है, क्योंकि मैं एक ह्यूरिस्टिक अप्रोच से जा रहा हूं, या तो इसके अंदर जो एलिमेंट होगा लेफ्ट हैंड साइड वाला हमेशा स्मॉलर होगा और राइट हैंड साइड वाला हमेशा बिगर होगा। तो एक ह्यूरिस्टिक अप्रोच है, यानी कि एक स्टेप यहाँ चलूंगा, एक स्टेप यहाँ चलूंगा, तब मैं इस एलिमेंट पर पहुंच जाऊंगा। मुझे हर एक एलिमेंट सर्च नहीं करना पड़ेगा, यानी कि मुझे जो ट्रेवर्स करना पड़ेगा वो मैक्सिमम क्या हो सकता है, जो इसकी हाइट होगी मेरी ट्री की, ठीक है ना। और जो कि इसकी ट्री की हाइट कितनी है वो है लॉग एन। अगर लॉग एन मेरे ट्री की हाइट है तो इतने ही मैक्सिमम हमारे पास में सर्चेज हो सकते हैं। इस वजह से जो मेरे पास में कॉम्प्लेक्सिटी आती है वो ऑर्डर ऑफ लॉग एन आ जाती है।
ये बात आप मेरे ख्याल से अच्छे से अब रिलेट कर पा रहे होंगे, मैंने इसको दोबारा आपको एक्सप्लेन कर दिया है। ऑल दो ये BST के अंदर भी और बाइनरी trees के अंदर भी मैंने आपको बताया था, इवन पहले भी मैंने आपको ये चीजें बताई हैं। तो ये चीज क्लियर हो गई है। तो AVL tree के अंदर हमारे पास में इनकी कॉम्प्लेक्सिटी हाई क्यों है, ये बात आपको समझ में आ गई है। तो चलो अब थोड़ा सा AVL tree के भी फीचर समझ लेते हैं, क्या फीचर्स हैं, और उसको फिर वन बाय वन डिटेल में देख लेते हैं। तो सबसे पहली बात क्या है कि भाई जो हमारे पास में AVL tree है ये सेल्फ बैलेंसिंग सर्च ट्री है। सेल्फ बैलेंसिंग मैंने आपको बता दिया, जैसे ही इसका बैलेंस खराब हुआ इसने क्या करा, अपने आप को रोटेट कर लिया। मान लो ये था हमारे पास में, यहाँ पर था मेरे पास में फाइव, ये था मेरे पास में थ्री और ये था मेरे पास में वन। जैसे ही मेरे पास में इसका बैलेंस खराब हुआ, मैंने इसका बैलेंसिंग फैक्टर चेक किया, बैलेंसिंग फैक्टर इसका जीरो था, इसका बैलेंसिंग फैक्टर वन माइनस में जीरो मेरे पास में कितना हो गया, इसका बैलेंसिंग फैक्टर वन हो गया, इसका बैलेंसिंग फैक्टर कितना हो गया टू माइनस में जीरो, इसका बैलेंसिंग फैक्टर मेरे पास में टू हो गया। ठीक है ना, ये चीज समझ में आ रही है। जैसे ही मेरा बैलेंसिंग फैक्टर खराब हुआ मैं इसके अंदर कुछ रोटेशंस कर दूंगा, ठीक है ना, ये हमारे पास में कोई रोटेशंस होंगी, ये LL rotation करनी पड़ेगी इसके अंदर, मतलब LL प्रॉब्लम है, इसकी रोटेशन हमारे पास में कुछ इस तरह से हो जाएगी कि ये वाला जो ट्री है यहाँ से मुड़कर यहाँ पर एक आर सिंगल आर रोटेशन होगा, तो ट्री मेरा कुछ इस तरीके से बन जाएगा, ट्री वन एंड यहाँ पर बन जाएगा फाइव। ठीक है, तो हमारा कुछ बैलेंसिंग इस तरीके से हो जाएगी। तो ये आप समझ में आ रहे हो कि जैसे ही उसका बैलेंसिंग फैक्टर खराब हुआ मेरा ट्री ऑटोमेटिकली अपने आप को बैलेंस करके ऐसा बना लेगा। तो समझ में आ रही है सबसे पहला पॉइंट कि सेल्फ बैलेंसिंग सर्च ट्री होता है, अपने आप को खुद ही बैलेंस कर लेता है। ये बात समझ में आ गई। चलो आगे बढ़ते हैं। ये चीज हमने इसके अंदर देख ही ली थी कि मेरे पास में जो ये सब ट्री है, ये सब ट्री है और ये सब ट्री है, अगर इन दोनों के अंदर मैं डिफरेंस मान के देखता हूं तो एट मोस्ट वन का ही वेरिएंस आना चाहिए। एट मोस्ट का मतलब minus one, zero and plus one, ठीक है, सिर्फ इसी का ही मेरे पास में वेरिएंस आना चाहिए, इससे ज़्यादा मेरे पास में वेरिएंस आना नहीं चाहिए। अदरवाइज क्या हो जाएगा, अगर वो वेरिएंस, वो वेरिएंस नहीं आया तो उसके अंदर हमें रीबैलेंसिंग करनी पड़ेगी, और रीबैलेंसिंग इसके अंदर ऑटोमेटिक इस तरीके से हो जाएगी जो मैं आपको समझा चुका हूँ किस तरह से अगर जैसे ही हमारे पास में उसका बैलेंसिंग फैक्टर खराब होता है तो वो ऑटोमेटिकली कुछ रोटेशंस करता है और हम उस, हमारे उस ट्री को बैलेंस कर लेता है। हम इसको अच्छे तरीके से स्टेप बाय स्टेप सारे रोटेशंस करके देखेंगे, टेंशन मत लीजिए, आने वाले पार्ट के अंदर ये सब कुछ आप प्रैक्टिकली करेंगे। तो ठीक है, तो आगे देख लेते हैं। एक क्वेश्चन आपके दिमाग में आएगा कि क्या हमें हमेशा ही जो है बैलेंसिंग करनी पड़ेगी? नहीं भाई, हमेशा नहीं करनी पड़ेगी। जब बैलेंसिंग फैक्टर इस रेंज में होगा नहीं करनी पड़ेगी। मान लो मेरा एक ट्री मैंने पहली नोड बनाई, कोई बैलेंसिंग नहीं करनी पड़ी। मैंने एक और यहाँ पर नोड बनाई, मेरे को कोई बैलेंसिंग नहीं करनी पड़ी क्योंकि इसका बैलेंसिंग फैक्टर हो गया जीरो, इसका बैलेंसिंग फैक्टर हो गया वन, ठीक है ना। अगर मैंने यहाँ पर एक नोड बनाई तब भी मुझे बैलेंसिंग नहीं करनी पड़ी, इसका जीरो हो गया, इसका जीरो हो गया और इसका भी जीरो हो गया। मैंने एक और यहाँ पर नोड बनाई, मुझे फिर बैलेंसिंग नहीं करनी पड़ी क्योंकि यहाँ पर इसका तो बैलेंसिंग फैक्टर जीरो हो गया, जीरो माइनस जीरो, इसका बैलेंसिंग फैक्टर कितना हो गया अब वन माइनस जीरो तो हो गया वन, ठीक है। इसका बैलेंसिंग फैक्टर कितना हो गया, इसका बैलेंसिंग फैक्टर हो गया टू माइनस में वन, इसका भी वन हो गया। तो यानी कि कहने का मतलब ये आप ये समझ पा रहे होगे कि हमेशा ही नहीं है कि हमें बैलेंसिंग करनी पड़ेगी। जब इस रेंज से बाहर जाएगा जीरो वन एंड माइनस वन की रेंज से बाहर जाएगा हमारे पास में बैलेंसिंग फैक्टर, तभी सिर्फ हमें रोटेशन करनी पड़ेगी, तभी हमें उसकी बैलेंसिंग करनी पड़ेगी। बैलेंसिंग फैक्टर इसलिए मैंने आपको बहुत आसानी से, बहुत तसल्ली से आपको अच्छे से समझाया है। अगर वो नहीं समझ में आया वापस जाओ, अच्छे से देखो, क्योंकि बहुत ज़्यादा जरूरत होने वाली है उसकी आगे वाले सारे के सारी वीडियो के अंदर। चलिए आगे बढ़ते हैं। अभी ये देखते हैं, ये कह रहा है कि हम बॉटम अप अप्रोच यूज करते हैं किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। अब जैसे यहाँ पर हमने एक नई नोड यहाँ पर मान लो ऐड कर दी, जैसे यहाँ पर ऐड करी तो भाई जहां से मैंने प्रॉब्लम क्रिएट करी है मैं वहीं से तो जाऊंगा ना। कहाँ जाऊंगा मैं, बैलेंसिंग फैक्टर कैसे चेक करूंगा? जो भी भाई इसका पापा है, इसके पापा का बैलेंसिंग बैलेंस चेक करूंगा, इसका पापा का भाई बैलेंस तो खराब नहीं हो गया, नहीं हुआ तो मैं इससे ऊपर जाऊंगा। कहाँ जाऊंगा, किस डायरेक्शन में जाऊंगा, उस डायरेक्शन में जाऊंगा जहां पर मेरे पास में इसकी रूट होगी, ठीक है। मैं रूट की डायरेक्शन के अंदर जाऊंगा और वहां पर जाके इसका बैलेंसिंग फैक्टर को चेक करता रहूंगा, और जहां पर भी मुझे उसका बैलेंस खराब मिला, पहला जहां पर भी मुझे उसका अकरेंस मिला, मैं वहीं पर जाके अपने ऑपरेशंस कर दूंगा। समझ में आ गई ये चीज? हम स्टेप सारे रूल्स देखेंगे अभी, बाकी मैं आपको ओवरव्यू दे रहा हूं कि कहां से मैं शुरू करूंगा, जहां पर से मैंने प्रॉब्लम क्रिएट करी है, कहां पर मैं जाऊंगा, जहां पर मेरी रूट मिलेगी उस डायरेक्शन में जाऊंगा, और कहां पर रुक जाऊंगा जहां पर मुझे बैलेंसिंग फैक्टर पहली बार खराब मिला, वहां पर मैं रुक जाऊंगा। और ऑपरेशन कहां करूंगा, जहां पर मेरा बैलेंसिंग फैक्टर खराब है वहां पर मैं अपने ऑपरेशंस करूंगा, मींस रोटेशंस करूंगा, ठीक है। ये बात क्लियर हो गई। तो ये चीज समझ में आ गई कि हम कैसे बॉटम अप अप्रोच के अंदर हम इसको सॉल्व कर रहे होते हैं। उसके बाद आपको ये चीज समझ में आ गई है कि यार लॉग एन कैसे मिल रही है यार हर किसी केस के अंदर। हमने आपको अच्छे से समझा ही दिया है कि यार इसकी हाइट का सिस्टम मैंने बता दिया था कि भाई हमारे पास में जो नंबर ऑफ नोड है एंड जो उसकी हाइट है उसके बीच में रिलेशन क्या है। तो किसी भी ट्री की जो हाइट है वो किसके ऊपर डिपेंड करती है, नंबर ऑफ नोड्स के ऊपर, जो कि बैलेंस्ड ट्री है उसकी बात कर रहा हूं मैं, और वो होती है लॉग एन, ठीक है। एन इसके अंदर क्या है, नंबर ऑफ नोड्स, एच क्या है मेरा, हाइट ऑफ द ट्री, ठीक है। तो अगर मेरी हाइट ऑफ ट्री एच है तो भाई मेरे को उतने ही कम ट्रेवर्सल्स करने पड़ेंगे। कितने कम करने पड़ेंगे, लॉग एन ट्रेवर्सल्स करने पड़ेंगे सिर्फ मेरे को। तो इसकी वजह से इसके हर एक केस के अंदर इसकी जो वैल्यू आती है वो लॉग एन आती है, क्योंकि AVL सेल्फ बैलेंसिंग अपने आप को बैलेंस करके रखता है, तो इसलिए हमें इसकी परफॉर्मेंस लॉग एन आती है, ठीक है। अब कभी भी हमको इसके अंदर कुछ इंसर्ट करते हैं या इसके अंदर हम कुछ भी डिलीट करते हैं तो भाई हमें उसकी रीबैलेंसिंग की रिक्वायरमेंट पड़ सकती है। इंसर्ट करने में तो मैंने आपको यहाँ पर बता ही दिया था, इस जगह पर इंसर्ट करके मैंने बता दिया था, कुछ इंसर्ट किया तो उसके पेरेंट्स का बैलेंस खराब हो गया एंड उसको उसको रीबैलेंस करना पड़ा। सेम केस डिलीट के अंदर भी हो सकता है। मान लो यार मेरे पास में कोई ये ट्री है, अच्छा खासा बैलेंस ट्री है, और मैंने इसके अंदर मान लो ये डिलीट कर दिया, ये डिलीट कर दिया तो यार मुझे रीबैलेंसिंग करनी पड़ेगी ना, क्योंकि भाई लेफ्ट साइड के अंदर left heavy हो गया ये डिलीट करने की वजह से, तो मुझे ये रोटेट करके बना के कुछ इस तरीके का ट्री बनाना पड़ेगा ये मुझे, ठीक है ना, समझ में आ रही है। तो यानी कि इंसर्शन एंड Deletion दोनों केस के अंदर मुझे इसके अंदर बैलेंसिंग करनी ही पड़ेगी। ये चीज आपको समझ में आ गई है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं और एक्चुअली में हम कुछ AVL tree को खुद बना के देखेंगे, उसके अंदर इंसर्शंस करके देखेंगे, उसके बाद उसके अंदर बैलेंसिंग चेक करेंगे, उसके बाद उसके अंदर रोटेशंस लगाएंगे, रोटेशंस के रूल्स समझते हैं कि रोटेशंस कैसे लगाते हैं, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। तो चलिए अब हम पहुंच गए हैं अपने नेक्स्ट स्टेप पर, जिसके अंदर हम अपना AVL tree बनाएंगे, ठीक है। ये हमारा सीक्वेंस रहने वाला है, इस सीक्वेंस को हम यूज करेंगे और इसके थ्रू हम ट्री बनाएंगे। बैलेंसिंग फैक्टर का फॉर्मूला मैंने यहाँ पर आपके लिए रख दिया है, जिससे कि आप इसको खुद भी एनालाइज कर सको। जब मैं इसके अंदर इंसर्शंस कर रहा हूँ, आप बैलेंसिंग फैक्टर इजीली देख सको और उसके जो रूल्स, जो रेंज अलाउड है उसको वेरीफाई कर सको, ठीक है ना। ऑल्दो मैं इसको कर रहा हूँ, लेकिन आपके भी इजीली आप साथ साथ मेरे साथ करते रहना, इससे आपको ये समझ में बेटर आएगा, ठीक है। ये चीज हो गई है। उसके बाद आप ये पूछोगे सर ये क्या चीज बना रखी है आपने, कि किस साइज की टेबल है, ठीक है ना। ये टेबल क्या है, ये ही हमारे पास में टेबल है कि एक अगर राइट राइट पर प्रॉब्लम है, मैं आपको समझाऊंगा वन बाई वन ही राइट राइट प्रॉब्लम क्या है, तो उसके लिए हमें सॉल्यूशन क्या होगा, वो होगा लेफ्ट रोटेशन हमारा सॉल्यूशन होगा, ठीक है। यानी कि प्रॉब्लम स्टेटमेंट हमें आइडेंटिफाई करनी है जब भी हम कुछ इंसर्ट कर रहे हैं AVL tree के अंदर, और उस प्रॉब्लम स्टेटमेंट का अल्टीमेटली सॉल्यूशन क्या होने वाला है हम उसको सॉल्यूशन कर देंगे, ठीक है ना। तो ये टेबल उसके ऊपर है। तो जैसे जैसे हम इन सीक्वेंस को इसमें इंसर्ट करते जाएंगे ये प्रॉब्लम्स आएंगी, क्योंकि ये जो सीक्वेंस है इसी तरह से डिजाइंड है कि आपके सारे के सारी जो प्रॉब्लम्स हैं उसको उसके अंदर इंट्रोड्यूस कर सके और आप सारे के सारे रोटेशंस करके उसका सॉल्यूशन बना सकें, ठीक है। तो ये स्टेप बाय स्टेप उसको करेंगे और समझेंगे और ये सारी की सारी जो टेबल है उसको इंप्लीमेंट करके देखेंगे वन बाय वन। तो चलो आगे बढ़ते हैं। तो चलो सबसे पहले अपनी फर्स्ट नोड डालते हैं जो कि है 22, 22 डाला मैंने यहाँ पर। 22 डालते ही मेरे पास में एक नोड बन गई है। अब इसका क्या बैलेंसिंग फैक्टर खराब हो सकता है? नहीं हो सकता यार, सिंगल नोड है, कुछ नहीं हो सकता। फिर भी वेरीफाई कर लेते हैं। वेरीफाई करने के लिए क्या करेंगे हम, लेफ्ट हैंड सब ट्री को देखेंगे, राइट हैंड सब ट्री को देखेंगे, उसकी हाइट निकालेंगे और उनका डिफरेंस निकाल के माइनस कर देंगे। लेफ्ट के अंदर कितना है वैल्यू, लेफ्ट की सब ट्री की हाइट की जीरो है, राइट की वैल्यू कितनी है वो भी जीरो है, दोनों का माइनस करेंगे तो बैलेंसिंग फैक्टर मेरे पास कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। यानी कि इसका बैलेंसिंग फैक्टर कितना है मेरे पास में, जीरो। तो यानी कि ये वाला जो ट्री अभी तक बना है ये बैलेंस्ड है, ठीक है। चलो इसको क्लीन कर लेते हैं। चलो जी नेक्स्ट स्टेप पर चलते हैं और 27 को डालते हैं। मैं जैसे ही 27 को इसके अंदर डालूंगा तो 27 सबसे पहला जो हमारा binary search tree का जो रूल है वो क्या है कि जो भी मैं इसके अंदर एलिमेंट डालूंगा वो एलिमेंट हमेशा कंपेयर करेगा अपने पेरेंट नोड के साथ में और ये देखेगा कि वो छोटा है या बड़ा है। तो अगर ये एलिमेंट हमारे पास में बड़ा है तो ये कहां पर जाएगा, उसके राइट साइड में।
अगर ये एलिमेंट छोटा है तो कहाँ पर जाएगा, लेफ्ट साइड में। तो ये आपने Binary Search Tree के अंदर अच्छे से देख लिया था, तो वही कॉन्सेप्ट हम यहाँ पर इंप्लीमेंट करेंगे। अभी हम यहाँ पर देख पा रहे हैं कि जो हमारा 27 है ये हमारा जो है इससे बड़ा है, 22 से बड़ा है, तो मैं इसको इसके राइट साइड के अंदर ऐड कर दूंगा। 27 यहाँ पर आ गया, ठीक है। चलो जैसे मैंने नोड ऐड करी तो हम इसका बैलेंसिंग factor चेक कर लेते हैं कि भाई इसने इसके पापा का बैलेंस खराब तो नहीं करा। तो देखो यहाँ पर बैलेंसिंग factor तो क्या रहेगा, जीरो ही रहेगा, आप समझ सकते हो, क्योंकि नई नोड रही है, कोई कोई चाइल्ड नहीं है इसके, तो इसकी जो बैलेंसिंग factor वो जीरो ही आएगा। खराब किसका हो सकता है, वो हो सकता है इसके पेरेंट का, वो चेक कर लेते हैं। इसके पेरेंट का यहाँ पर बैलेंसिंग factor क्या है, यहाँ पर इसका बैलेंसिंग factor, इसका लेफ्ट जो हाइट है वो है जीरो और जो राइट हाइट है वो है मेरे पास में वन, दोनों का डिफरेंस ले लेते हैं, जो आ जाता है मेरे पास में माइनस वन बैलेंसिंग factor, ठीक है ना। तो यानी कि माइनस वन तो हमारे पास में अलाउड है यहाँ पर, तो इस केस के अंदर भी हमारा बैलेंसिंग factor खराब नहीं हुआ, हमारा ट्री एकदम मस्त बन रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं आई है। तो ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट नोड मेरे पास आ जाती है 31, सेम वही करेंगे बाइनरी सर्च की ट्री की तरह, नोड रूट नोड पर जाएंगे, रूट नोड पर देखेंगे क्या ये 22 से बड़ा है, यस बड़ा है, तो इसके राइट में जाओ, राइट में गए हम, राइट में जाके देखा 27 क्या इससे भी बड़ा है, हाँ इससे भी बड़ा है, तो भाई इसके भी राइट में आपको ये ऐड करना पड़ेगा। तो मेरा 31 कहाँ पर आएगा, कुछ यहाँ पर आएगा, ठीक है। ये मेरे पास में 31 आ गया। अब हमारे पास में क्या काम करना होता है, हमें इसके अंदर इसका बैलेंसिंग factor चेक करना होता है इसके पेरेंट का, ठीक है। पेरेंट से चलते चले जाते हैं इस डायरेक्शन के अंदर, किस डायरेक्शन के अंदर जाते हैं, जहां पर हमारा रूट जा रहा है, और क्या ढूंढ रहे होते हैं कि वो जगह जहां पर मेरा बैलेंसिंग factor खराब हुआ होगा वो पहला लोकेशन। तो हम इस डायरेक्शन के अंदर जा रहे हैं, यहाँ पर जहां पर हमारा एलिमेंट ऐड हुआ है, यहाँ पर इसका बैलेंसिंग factor कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। यहाँ पर बैलेंसिंग factor कितना हो जाएगा मेरे पास में, लेफ्ट हाइट है इसकी जीरो, राइट हाइट है इसकी वन, तो मेरे पास डिफरेंस कितना हो गया इसका, डिफरेंस हो गया माइनस वन, अलाउड है तो यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पर इसका बैलेंसिंग factor मैं लिख देता हूँ माइनस वन। आगे बढ़ते हैं रूट नोड की तरफ, ठीक है, रूट नोड की तरफ जा रहे हैं, यहाँ पर देख रहे हैं, यहाँ पर इसका बैलेंसिंग factor क्या होगा, इसकी लेफ्ट हाइट कितनी है मेरे पास में जीरो, राइट हाइट कितनी है टू, तो बैलेंसिंग factor कितना आ जाएगा माइनस टू। भाई ये अलाउड नहीं है मेरे पास में, ये मेरे पास में प्रॉब्लमेटिक बात आ गई, यहाँ पर मेरा बैलेंसिंग factor खराब हो गया, ठीक है। ये चीज़ क्लियर समझ में आ गई है, इस वाले का बैलेंसिंग factor खराब हो गया है। अब मैं क्या करूंगा, यहाँ पर ये मेरे पास में माइनस टू आया बैलेंसिंग factor, ठीक है ना। अब यहाँ पर क्या देखा, मैं वापस उस डायरेक्शन में जाऊंगा जहां पर मैंने नोड ऐड करी थी, और उसी डायरेक्शन में जाकर ये देखूंगा कि कौन सी डायरेक्शन के अंदर मुझे जाना पड़ रहा है। यानी कि यहाँ पर मेरे पास में खराब हुई थी, मेरे पास में पहली प्रॉब्लम आई है जो मेरे पास बैलेंसिंग factor खराब होने की आई है, तो वहां पर वापस जाऊंगा, कहां पर जाऊंगा, जहां पर मैंने नई नोड ऐड करी थी, मैंने नई नोड यहाँ पर ऐड करी है, नई नोड जो ऐड करी है, तो यानी कि पहले राइट पे गया हूं मैं, ठीक है, और फिर उसके बाद मैं दोबारा राइट पे गया था, ठीक है, उसके बाद मुझे मेरी नोड मिल गई। यहाँ पर मेरा बैलेंसिंग factor खराब हुआ था तो ये मुझे पता चल गया, यानी कि फर्स्ट आर और सेकंड आर दो बार मैं राइट गया, उसके बाद मैं उस नोड पर पहुंच गया। तो कौन सी अप्रोच यहाँ पर हमने अप्लाई करी है कि बैलेंसिंग factor निकालने के लिए हम कहाँ जाते हैं, जहां मैंने नई नोड ऐड करी है और उससे रूट नोड की तरफ जाते हैं। ये बात क्लियर हो गई। और जब भी हमें उसकी ये दिखानी है कि वो प्रॉब्लम कौन सी है, उस प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करने के लिए हम वापस उसी डायरेक्शन में जाते हैं जहां से बैलेंसिंग factor खराब है, जहां से मैं अपनी उस नई नोड जो मैंने ऐड करी है वहां तक पहुंच पाऊं। ठीक है, तो यानी कि मैं इस डायरेक्शन में जाऊंगा जब जिससे मुझे पता चलेगा कि प्रॉब्लम कौन सी है, और इस डायरेक्शन में अगर मैं जाऊंगा तब मुझे पता चलेगा कि मेरे पास में बैलेंसिंग factor खराब कब है। चीज क्लियर हो गई है, बहुत आराम से समझाइए जिससे कि आप आगे आने वाले इंसर्शंस के अंदर कंफ्यूज ना हो जाएं। तो यहां पर हमें ये चीज पता चल गई कि जो हमारे पास में प्रॉब्लम आई है वो आई है first right and second right, यानी कि आर और आर प्रॉब्लम आई है। और इस आर और आर प्रॉब्लम का जो सॉल्यूशन है मेरे पास में वो क्या है, सिंगल left rotation. अब ये सिंगल left rotation कहां पर होगा? ये सिंगल left rotation वहां पर होगा जिसका बैलेंसिंग factor खराब हुआ था। और यहां बैलेंसिंग factor खराब किसका हुआ है, 22 का। 22 का बैलेंसिंग factor खराब हुआ तो यहां पर कौन सी रोटेशन लगेगी मेरे पास में, left rotation लग जाएगी मेरे पास में। तो ये ट्री मेरे पास में क्या बन जाएगा अल्टीमेटली, ये ट्री मेरे पास में बन जाएगा 27, यहां पर आ जाएगा। इसके left rotation हुई है 22 की, तो 22 left rotation के बाद में इसका चाइल्ड बन जाएगा, और इसके बाद में 31 इसके राइट में था तो ये 31 यहाँ पर ही रह जाएगा। ये चीज क्लियर आ गई समझ में, ठीक है। तो मेरा अब ये जो ट्री है जिसका बैलेंस खराब हो गया था वो चेंज होकर इसके अंदर कन्वर्ट हो गया है और मेरा नया ट्री ये बन गया है जो कि एक बैलेंस ट्री है मेरे पास में। चीज क्लियर है, क्योंकि यहाँ पर बैलेंसिंग factor जीरो है, यहाँ पर बैलेंसिंग factor जीरो है और यहाँ पर भी बैलेंसिंग factor जीरो है, ठीक है। Left minus right zero, left minus one minus one zero और जीरो माइनस जीरो, ठीक है, जीरो आ गया। ये चीज क्लियर हो गई है। तो नया ट्री मेरे पास ये बन गया है। तो एक काम करते हैं, बाकी चीजें बोर्ड से रब कर देते हैं और हम अपने नए ट्री के साथ में जो हमारा बैलेंस ट्री बन गया है उसके साथ में आगे काम करते हैं। ये मैंने सारी चीजें यहाँ से क्लीन कर दी हैं एंड ठीक है, तो ये हमारे पास में नया ट्री है। अब नेक्स्ट नोड मुझे क्या ऐड करनी है, टेन ऐड करनी है यहाँ पर। तो मैं यहाँ पर अब टेन पर जाके हाईलाइट कर लेता हूँ और टेन यहाँ पर ऐड करता हूँ। टेन यहाँ पे जाके कंपेयर करेगा कि भाई इससे छोटा है बड़ा है, छोटा है भाई साहब। इससे कंपेयर करेगा छोटा है बड़ा है, छोटा है भाई साहब। तो ये इसके लेफ्ट में जाके जुड़ जाएगा यहाँ पर टेन, ठीक है। चेक कर लेते हैं भाई किसी का बैलेंसिंग factor खराब हुआ। इसका बैलेंसिंग factor जो है मेरे पास में क्या है, जीरो। इसका बैलेंसिंग factor मेरे पास में क्या है भाई साहब, वन माइनस जीरो वन। इसका बैलेंसिंग फैक्टर मेरे पास में क्या है भाई साहब, टू माइनस में वन, वन, कोई दिक्कत नहीं है। इसका बैलेंसिंग फैक्टर मेरे पास में जीरो, ठीक है ना, यानी कि किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं है। जो हमने नया नोड ऐड किया इसने किसी को कोई प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करी है, तो अभी रीबैलेंसिंग की यहाँ पर जरूरत नहीं है। ये वाला केस आपका अभी कवर हो गया कि ऐसा नहीं है हमेशा रीबैलेंसिंग करनी पड़े, नहीं, नहीं करनी पड़ती कई बार। इस केस के अंदर हमें रीबैलेंसिंग नहीं करनी पड़ी है। अगला नोड ऐड करते हैं, वो ऐड करते हैं फाइव। फाइव कहाँ जाएगा वही चेक करेगा, क्या इससे छोटा है बड़ा है, क्योंकि हम हमेशा रूट से स्टार्ट करते हैं, ठीक है। रूट से स्टार्ट करने के बाद देखा कि फाइव छोटा है बड़ा है, छोटा है। अब क्या फाइव छोटा है बड़ा है, अभी भी छोटा है। क्या ये छोटा है बड़ा है, छोटा है, तो ये भी इसके लेफ्ट में ऐड हो जाएगा और फाइव मेरा कुछ यहाँ पर ऐड हो गया, ठीक है। अब जरा बैलेंसिंग फैक्टर चेक कर लेते हैं सबका। बैलेंसिंग फैक्टर जैसे ही हम चेक करेंगे यहाँ पर तो क्या देख रहे हैं कि यहाँ पर बैलेंसिंग फैक्टर तो जीरो आया, यहाँ पर बैलेंसिंग फैक्टर आया वन, ठीक है ना, वन माइनस जीरो वन आ गया। यहाँ पर बैलेंसिंग फैक्टर क्या आया मेरे पास में, two minus zero equal to two आ गया जी बैलेंसिंग फैक्टर, जो कि हमारी रेंज के अंदर अलाउड नहीं है इस रेंज के अंदर। अब मुझे क्या करना पड़ेगा, रोटेशन करना पड़ेगा। मैं इस डायरेक्शन के अंदर ही क्यों गया, मैंने पहले ही बताया था कि हमें बैलेंसिंग फैक्टर उस डायरेक्शन में चेक करना पड़ता है जिस डायरेक्शन में हमें रूट मिलेगी, तो मैं उस डायरेक्शन के अंदर गया। दूसरा स्टेप क्या था, मुझे वापस उस डायरेक्शन के अंदर आना है जहां पर मैंने नया चाइल्ड जो ऐड किया है, जिससे मुझे क्या पता चलेगा कि मेरी प्रॉब्लम स्टेटमेंट क्या है। तो मैं किस डायरेक्शन में आऊंगा, वापस इस डायरेक्शन में आऊंगा, यानी कि मेरे पास में जो है पहला लेफ्ट लिया मैंने यहाँ से जहां से मेरा करा, और उसके बाद एक और लेफ्ट लिया मैंने, तब मैं पहुंच गया कहाँ पर, तब मैं पहुंच गया अपने नए नोड के ऊपर। तो यानी कि अब ये प्रॉब्लम कौन सी हुई, लेफ्ट लेफ्ट प्रॉब्लम। कौन सी प्रॉब्लम है वो, ये लेफ्ट लेफ्ट प्रॉब्लम। अब लेफ्ट लेफ्ट प्रॉब्लम का सॉल्यूशन क्या है मेरे पास में, सिंगल रोटेशन करनी पड़ेगी मुझे। सिंगल रोटेशन ये कहाँ पे करनी पड़ेगी मुझे, ये सिंगल रोटेशन करनी पड़ेगी जिसका बैलेंसिंग फैक्टर खराब हुआ है उसके साथ में, ठीक है। यानी कि बैलेंस मेरे पास में बैलेंसिंग फैक्टर किसका खराब हुआ है, वो खराब हुआ था 22 का। तो यहाँ पर मुझे क्या करनी पड़ेगी, यहाँ पर मुझे सिंगल राइट रोटेशन करनी पड़ेगी। वो किस तरीके से होगी, वो कुछ इस तरीके का ट्री मेरे पास में इंटरमीडिएट ट्री बनेगा। यहाँ पर क्या होगा, जो ये 22 है यहाँ पर ये राइट में चला जाएगा, ठीक है। एक सिंगल रोटेशन यहाँ पर होनी है, यानी कि 22 तो मेरा ये आ गया, ये किसके राइट में जाएगा, ये ये 10 के राइट में चला जाएगा, ठीक है भाई साहब। और 10 के लेफ्ट में हमारे पास में 5 था, क्लियर बात है। तो हमारे पास में कुछ जो ट्री बना बन रहा है, सब ट्री जो है वो ये बना है। तो ओरिजिनल ट्री को इसके साथ में जोड़ देता हूँ, ऊपर बना लेते हैं यहाँ पर। तो ये कैसे बनेगा, 27 मेरे पास में होगा, ठीक है। इसके राइट में मेरे पास में 31 है, उसके बाद में इसके लेफ्ट साइड में मेरे पास में क्या है, ये नया मेरा नया वाला ट्री बन जाएगा, यहाँ पर वो वहां पर चला जाएगा। ये क्या है, यहाँ पर टेन है, उसके लेफ्ट के अंदर मेरे पास में फाइव आ गया और उसके राइट में मेरे पास में ट्वेंटी टू आ गया। ये चीज़ क्लियर समझ में आ गई आपको, ठीक है। नए ट्री में रब कर देता हूँ इससे कि हमारा नए ट्री के साथ हम आगे का काम करेंगे। तो नेक्स्ट एलिमेंट जो हमें अब ऐड करना है वो क्या करना है, वो ऐड करना है मुझे फिफ्टीन। फिफ्टीन कहाँ पे ऐड करूंगा, वन बाई वन जाता हूँ, कहाँ लेफ्ट में जाएगा, राइट में, इसके लेफ्ट में जाएगा। अब कहाँ पर जाएगा, लेफ्ट में जाएगा, राइट में, इसके भाई साहब राइट में जाएगा। अब इसके बाद कहाँ पर जाएगा ये, इसके लेफ्ट में जाएगा, राइट में, इसके जाएगा लेफ्ट में। तो फिफ्टीन मेरा ऐड होगा यहाँ पर। ये चीज़ क्लियर समझ में आ गई, फिफ्टीन यहाँ पर ऐड हो गया। फिफ्टीन यहाँ पर ऐड होने की वजह से किसी का बैलेंसिंग फैक्टर खराब हुआ नहीं हुआ, क्विकली कर लेते हैं। इसका बैलेंसिंग फैक्टर जीरो होगा, इसका बैलेंसिंग फैक्टर मेरे पास में वन होगा, इसका बैलेंसिंग फैक्टर मेरे पास में क्या होगा, वन माइनस में टू कितना हो जाएगा, वन माइनस टू कितना होता है, माइनस वन हो गया इसका। इसका बैलेंसिंग फैक्टर कितना हो जाएगा, इसके अंदर लेफ्ट में है one two, one two and three, three minus में वन कितना आ गया मेरे पास में टू। तो भाई मेरे पास में तो इसका बैलेंसिंग फैक्टर खराब हो गया। किसका खराब हो गया भाई साहब, रूट नोड का ही मेरा बैलेंस खराब हो गया है। अब इंटरेस्टिंग है ना, अब मेरा रूट नोड ही बिगड़ गई है, अब मेरे पास में रूट कोई और बनेगा। अब चलो इसको देख लेते हैं कैसे निकालेंगे इसके अंदर। यहाँ पर मेरे पास में बैलेंस फैक्टर मेरे पास में आ गया टू। अब ये तो हम गए थे रूट की डायरेक्शन के अंदर ये निकालने के लिए कि हमारे पास में प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम कहाँ पर है। प्रॉब्लम मेरे को मिल गई रूट के अंदर। अब प्रॉब्लम क्या है उसको आइडेंटिफाई करने के लिए वापस उसी डायरेक्शन में जाते हैं जहां पर हमने नई नोड ऐड करी है। तो हमने किस तरफ करी है, पहले हम गए लेफ्ट में, तो मैं यहाँ पर लेफ्ट लिख देता हूँ। उसके बाद हम गए यहाँ पर राइट में, तो मैं यहाँ पर राइट लिख देता हूँ, ठीक है। तो यानी कि पहले हम लेफ्ट में गए फिर राइट में गए, तब इस डायरेक्शन के अंदर पहुंचे थे हम, ठीक है ना। हमें सिर्फ वही दो स्टेप चलने हैं जहां पर हमें प्रॉब्लम मिली थी, दो स्टेप चलने होते हैं सिर्फ। तो पहले लेफ्ट गए और फिर उसके बाद राइट गए, ठीक है ना। तो यानी कि पहले लेफ्ट और दूसरा राइट, तो ये वाली प्रॉब्लम हो गई हमारे पास में। अब इसका सॉल्यूशन भी क्या है कि पहले ऑपरेशन कौन सा करो, लेफ्ट करो और फिर उसके बाद राइट रोटेशन करो। इसमें दो रोटेशन होंगे, एक लेफ्ट रोटेशन होगा और उसके बाद में राइट रोटेशन होगा। तो चलो इसको करके देख लेते हैं। तो जो ये हमारे पास में LR प्रॉब्लम होती है, तो इसके अंदर हम पहला स्टेप क्या करते हैं, आर के साथ में लेफ्ट करते हैं। मतलब जो हमारे पास में, जहां पर हमारे पास में आर प्रॉब्लम है वहां पर हम लेफ्ट रोटेशन करेंगे, और जहां पर मेरे पास लेफ्ट प्रॉब्लम है वहां पर मैं आर रोटेशन, राइट रोटेशन करूंगा। ये चीज क्लियर समझ में आ रही है? यानी कि पहले मैं राइट रोटेशन करूंगा, उसके बाद मैं लेफ्ट रोटेशन करूंगा। तो एक काम करता हूं, मेरे पास में जो आर प्रॉब्लम है वो यहाँ पर मैंने आइडेंटिफाई कर रखी है कि आर प्रॉब्लम मेरे पास में यहाँ पर है। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर एक लेफ्ट रोटेशन कर दूंगा। तो इंटरमीडिएट मेरे पास में क्या बन जाएगा, इंटरमीडिएट मेरे पास में बनेगा, यहाँ पर आएगा एक, क्योंकि राइट रोटेशन करी है मैंने, मैंने यहाँ पर लेफ्ट रोटेशन करी है, तो लेफ्ट रोटेशन की वजह से क्या होगा, टेन मेरे पास में ऐसे यहाँ पर आ गया, लेफ्ट रोटेशन की वजह से इसका पेरेंट ट्वेंटी टू बन जाएगा मेरे पास में, लेफ्ट के अंदर मेरे पास में फाइव आ जाएगा, ठीक है ना। और उसके बाद में क्या होगा, ये दो चीजों का अब मेरे पास फिफ्टीन रह गया, फिफ्टीन मेरे इसके राइट में आ जाएगा, ठीक है, ये चीज समझ में आ रही है। अब इसके बाद क्या होगा, ये जो ट्री है ये अटैच किसके साथ हो जाएगा भाई, बचे हुए ट्री के साथ में, यानी कि यहाँ पर ट्वेंटी सेवन है और यहाँ पर कितना है, थर्टी वन है। ये चीज क्लियर समझ में आ रही है। तो अब देखा जाए तो मेरे पास में क्या रह गया यहाँ पर, यहाँ पर एक लेफ्ट रोटेशन वाला काम, मतलब लेफ्ट प्रॉब्लम रह गई है। और अगर देखें तो यहाँ पर भी अगर इस ट्री को देखा, अगर ये ट्री होता तो क्या प्रॉब्लम होती, लेफ्ट लेफ्ट प्रॉब्लम होती इस टाइम पर, क्योंकि देखो one two three, three minus में वन टू, तो यहाँ पर ये लेफ्ट लेफ्ट प्रॉब्लम होती। और लेफ्ट लेफ्ट प्रॉब्लम कहाँ पर हो रही है मेरे पास में, यहाँ पर हो रही है, थ्री माइनस में वन इक्वल टू टू, तो यहाँ पर मेरे पास हो रही है। और लेफ्ट लेफ्ट का सॉल्यूशन क्या होता है, राइट रोटेशन, तो मैं एक राइट रोटेशन यहाँ पे कर देता, ठीक है ना। तो सेम काम मुझे यहाँ पर करना है, इसलिए पहले हमने क्या करा था, यहाँ पर ये राइट रोटेशन करी थी और उसके बाद में इसको हमने कन्वर्ट कर दिया LL प्रॉब्लम के अंदर, और LL प्रॉब्लम जैसी कन्वर्ट हो गई वो किससे सॉल्व हो जाती है, सिंगल राइट रोटेशन से। तो सिंगल राइट रोटेशन में जब इसको करेंगे तो अब ये नया ट्री मेरे पास में क्या बन जाएगा, वो बन जाएगा ट्वेंटी टू मेरा नया नोड बनेगा, उसके राइट में मेरे पास में ट्वेंटी सेवन चला जाएगा, उसके राइट में मेरे पास में थर्टी वन चला जाएगा, ट्वेंटी टू के लेफ्ट के अंदर मेरा ऑलरेडी टेन है और उसके लेफ्ट में फाइव है ही है, इसके राइट में फिफ्टीन है। तो इस तरीके से मेरी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई है यहाँ पर, ठीक है ना। मैंने अपने यहाँ पर जैसे ही आइडेंटिफाई करा कि ये LR प्रॉब्लम है, तो LR का जो प्रॉब्लम है उसका जो सॉल्यूशन है वो भी LR ही है, ठीक है, जिसके अंदर हम पहले राइट रोटेशन करेंगे, मींस जो हमारे पास में सेकंड पार्ट है उसको रोटेट करेंगे और उसको LL प्रॉब्लम के अंदर कन्वर्ट कर देंगे, और LL प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मेरे पास में राइट रोटेशन होता है, राइट रोटेशन करके उस प्रॉब्लम को सॉल्व कर देंगे और हमारा ट्री इस तरह से हमारा बैलेंस हो जाएगा। ये चीज बिल्कुल क्लियर समझ में आ गई है, स्टेप बाय स्टेप करा है और ये थर्ड सिनेरियो भी हमने इसके अंदर हैंडल कर लिया है। फिफ्टीन हमारा ऐड हो गया, तो इसको थोड़ा सा बोर्ड को क्लीन कर लेते हैं और हम अपने इस नए ट्री को जो बन गया है, बैलेंस ट्री बन गया है मेरा, इसको उठा के रख लेते हैं ऊपर। तो हमने अपना ये जो ट्री है यहाँ से इधर मूव कर दिया है, सेम ट्री को हमने यहाँ पर ड्रॉ कर दिया है।
ठीक है, लास्टली हमने 15 डाला था यहाँ पर, अब डाल के देखते हैं 29। ठीक है, 29 डालते ही क्या होगा, 29 चेक करेगा क्या इससे बड़ा है छोटा है, इससे बड़ा है, क्या इससे बड़ा है छोटा है, कह रहा है इससे बड़ा है। अच्छा जी, अब इससे बड़ा है या छोटा है, राइट में चला गया ना, इससे छोटा है तो 29 मेरे पास आ जाएगा यहाँ पर। तो भाई साहब ये दोबारा प्रॉब्लम क्रिएट करेगा, देखने से पता चल रहा है कि नहीं पता चल रहा, चलो देख लेते हैं ऐसे करता ही नहीं करता। तो हमने इसका बैलेंसिंग factor चेक किया, वो तो जीरो आ गया। इसका बैलेंसिंग factor मैंने चेक किया, वो क्या आएगा, वन माइनस में जीरो इक्वल टू वन, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ तक। यहाँ पर बैलेंसिंग factor कितना आएगा हमारे पास में, इसकी जीरो थी लेफ्ट साइड में और राइट साइड में हाइट है टू, यानी कि माइनस टू। तो यहाँ पर इसका बैलेंसिंग factor खराब आ गया, तो यहाँ इसका बैलेंसिंग factor हो गया भाई मेरे पास में माइनस टू। ठीक है, प्रॉब्लम हमारे पास में क्या हुई है, प्रॉब्लम आइडेंटिफाई कैसे करेंगे हम वापस, हमारे पास में यह तो पता चल गया कि हमारा जो ये नोड है यहाँ पर हमारा बैलेंसिंग factor खराब है। अब इसी से दो स्टेप वापस उसी डायरेक्शन में जाएंगे जहाँ पर मैंने नई नोड ऐड करी है। तो एक तो हम गए स्टेप पर गए, पहले राइट गए थे तो यहाँ पे एक राइट लिख दिया मैंने, उसके बाद हम लेफ्ट गए थे, लेफ्ट लिख दिया मैंने यहाँ पर। ठीक है, हम पहुँच गए, दो स्टेप वापस पहुँच गए। अब हमने क्या आइडेंटिफाई करा कि राइट एंड लेफ्ट, यानी कि प्रॉब्लम कौन सी हो गई, फोर्थ कंडीशन हमारे पास में आ गई, राइट लेफ्ट प्रॉब्लम हो गई। पहले हमने राइट लिया, उसके बाद लेफ्ट लिया, और इसका जो सॉल्यूशन है वो क्या है, राइट लेफ्ट ही। पहले हम लेफ्ट प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे और उसकी राइट रोटेशन करेंगे, उसके बाद हम यहाँ पर राइट प्रॉब्लम को सॉल्व, राइट राइट प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे और उसके अंदर लेफ्ट रोटेशन करेंगे। ये हमारे स्टेप्स रहने वाले हैं इसके अंदर। ठीक है, ये बात समझ में आ गई है। तो चलो इसके अंदर अभी ये मार्क कर देते हैं कि हमारे पास में कहाँ पर क्या रोटेशन होने वाली है। थोड़ा क्लीन अप कर लेते हैं, क्योंकि इस नोड पर यहाँ पर हमने जो है लेफ्ट पाथ किया, यहाँ पर एक लेफ्ट प्रॉब्लम है तो हम इसको राइट कर राइट में घुमा देंगे। ठीक है, तो इंटरमीडिएट ट्री मेरा कुछ इस तरह का बन जाएगा। यहाँ पर यहाँ पर मैंने इसको राइट में घुमाया, राइट में घुमाने के बाद क्या आएगा मेरे पास में, थर्टी वन मेरा इधर आ गया। राइट घुमाया था तो अब जो ये मेरा लेफ्ट है ये इधर से मूव कर, ये इधर से यहाँ से ऐसे मूव कर जाएगा, तो यहाँ यहाँ पर ट्वेंटी नाइन हो जाएगा, इसका पेरेंट बन जाएगा, उसके राइट में ये आ गया है। और इसके बाद क्या हुआ है मेरे पास में, ये ऊपर अटैच हो गया ट्वेंटी सेवन से, ठीक है, और ये अटैच हो गया ट्वेंटी टू से। क्लियर है। प्रॉब्लम हमारी कहाँ पर थी इसके अंदर, प्रॉब्लम थी हमारे पास में यहाँ पर बैलेंसिंग factor खराब था। अब देखा जाए यहाँ पर एक राइट रोटेशन और नया जो इंटरमीडिएट ट्री मेरे पास में ये बना है इसके अंदर यहाँ पर भी एक राइट रोटेशन है। तो ये जो हमने है RL प्रॉब्लम, जो हमारा राइट लेफ्ट प्रॉब्लम थी, इसको हमने RR प्रॉब्लम के अंदर चेंज कर दिया, तो हमारा कुछ ये प्रॉब्लम आ गई है। अब इसके अंदर हमें क्या होगा, RR प्रॉब्लम का जो सॉल्यूशन होता है वो सिंगल लेफ्ट रोटेशन होता है, जो हम यहाँ पर देख पा रहे हैं। तो सिंगल लेफ्ट रोटेशन वाला मेरा इसके अंदर सॉल्यूशन होगा। और ये सॉल्यूशन हमें कहाँ पर करना होता है, जहाँ पे मेरा बैलेंसिंग factor खराब हुआ था और मेरा यहाँ पर बैलेंसिंग factor जो था वो क्या था, माइनस टू। ठीक है, ये चीज़ क्लियर आ गई। तो यानी कि यहाँ पर RR प्रॉब्लम का सॉल्यूशन क्या है मेरे पास में, एल सिंगल लेफ्ट रोटेशन, तो मैं यहाँ पर एक सिंगल लेफ्ट रोटेशन करूंगा तो इंटरमीडिएट ट्री मेरा कुछ किस तरह का बन जाएगा, 29 मेरा एक रूट बन जाएगा यहाँ पर, 27 इसका लेफ्ट चाइल्ड बन जाएगा, 31 इसका राइट चाइल्ड बन जाएगा, ये जुड़ जाएगा मेरे पास में 22 से, जो कि मेरा रूट नोड है। बाकी ट्री वैसा का वैसा ही रहने वाला है, तो फटाफट ड्रॉ कर देता हूँ। तो अल्टीमेटली मेरा जो ट्री है वो इस तरीके से बन जाएगा, ठीक है ना। हमने क्या करा, जो हमारे पास में RL प्रॉब्लम थी, जो यहाँ से हमने आइडेंटिफाई करी कि ये RL प्रॉब्लम है, जो कि सॉल्व भी RL से ही होगी। पहले हमें उसके अंदर जो ये सेकंड पार्ट होता है इसके बेसिस पर हमें पहले प्रॉब्लम सॉल्व करनी होती है, यानी कि जब लेफ्ट रोटेशन थी, जब लेफ्ट प्रॉब्लम थी तो हमने उसके अंदर राइट रोटेशन कर दिया, जो कि हमारे पास में ये एक इंटरमीडिएट स्टेप स्टेप लेकर आ गया। यहाँ पर ये इंटरमीडिएट स्टेप आ गया मेरे पास में, और उसके बाद में जो मेरे पास में ये RR प्रॉब्लम के अंदर कन्वर्ट हो गई, तुम यहाँ पर देख सकते हो यही प्रॉब्लम RR प्रॉब्लम बन गई। और RR प्रॉब्लम का जो मेरे पास में सॉल्यूशन होता है वो सिंगल लेफ्ट सॉल्यूशन होता है। ऑल्दो हम यहाँ पर वो लेफ्ट सॉल्यूशन यहाँ पर लिख भी रहे हैं, बाकी ये आपको इंटरमीडिएट एक्चुअली में लॉजिकल समझाया गया है कि कैसे उसको लेफ्ट रोटेशन की जरूरत है। तो वो इसलिए जरूरत है क्योंकि अब ये जो इंटरमीडिएट प्रॉब्लम बनी है ये RR प्रॉब्लम बन गई है, और RR प्रॉब्लम का हमारे पास में क्या होता है, single left rotation on the node where balancing factor is affecting. यहाँ पर बैलेंसिंग फैक्टर ने खराब कर दिया उसको ट्री को, वहां पर मेरे पास में ये हो जाएगी। तो उसकी वजह से मेरे पास में ये ट्री बन गया। अल्टीमेटली हमारे पास में ये एक बैलेंस ट्री है, कहीं भी चेक कर लो इसका balance factor जो है जीरो आएगा। तो ये परफेक्टली बैलेंस है, मजा आ रहा है आपको बनाने के अंदर। तो चलो एक और नोड यहाँ पर ऐड कर लेते हैं, 19 हमारे पास में रह गई, इसका कुछ होना नहीं है, बस आपको समझाने के लिए मैंने ये भी ऐड कर दिया। चलो थोड़ा मैं बोर्ड क्लीन कर लेता हूँ। तो अब हम इसके अंदर 19 जब ऐड करेंगे, सिंपल जाएंगे यहाँ से ट्रेवर्स करेंगे, चेकिंग करेंगे कि यार 22 छोटा है, डेफिनेटली छोटा है, तो हम इसके लेफ्ट में जाएंगे। 10 से बड़ा है तो डेफिनेटली हम इसके राइट में जाएंगे। 15 से भी यहाँ पर बड़ा है तो इसके राइट में जाएंगे, तो समवेयर यहाँ पर 19 हमारा ऐड हो जाएगा। बैलेंसिंग फैक्टर चेक कर लेते हैं, तो इसका हमारे पास में आएगा माइनस में 1, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसका मेरे पास में आएगा 0, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसका मेरे पास में आएगा 1 माइनस टू माइनस वन, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसका मेरे पास में आएगा 1 2 3 माइनस वन एंड 2, ये हमारे पास में 1, इसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पर तो 0 है, यहाँ पर भी 0 है और यहाँ पर भी 0 है। तो यानी कि हमारा अभी भी ट्री पूरा का पूरा बैलेंस्ड है, कोई प्रॉब्लम नहीं आई है। तो ऐसा नहीं है कि हमेशा ही हमें रीबैलेंसिंग करनी पड़ेगी, लेकिन रीबैलेंसिंग जब करनी पड़ेगी तो हमें सबसे पहले क्या चेक करना पड़ेगा, उसका बैलेंसिंग फैक्टर। जैसे ही आप बैलेंसिंग फैक्टर को चेक कर लेते हो तो उसके बाद हम देखते हैं उसकी वो इस रेंज के अंदर है कि नहीं है। अगर वो इस रेंज के अंदर है तो मुझे बैलेंसिंग करने की जरूरत नहीं है।
अगर वो इस रेंज से बाहर जा रहा है तो हम क्या करते हैं, इन रूल्स को फॉलो करते हैं और उस प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करते हैं कि प्रॉब्लम क्या है। तो रूल क्या है कि हम बैलेंसिंग फैक्टर तो जानने के लिए जो नई नोड ऐड हुई है वहां से रूट की तरफ जाएंगे, तो हमें पता चल गया किस डायरेक्शन के अंदर हमें जाना है और हमारा ट्री की जो प्रॉब्लम है वो आई कहाँ पर है। जैसी वो नोड आइडेंटिफाई होगी प्रॉब्लम कहाँ पर है, जहाँ बैलेंसिंग फैक्टर खराब हुआ वो हमारे पास में प्रॉब्लम की जगह हो गई है, वहां से दो स्टेप वापस आएंगे। ठीक है, दो स्टेप क्यों भाई, प्रॉब्लम आइडेंटिफाई करने के लिए दो स्टेप हम यहाँ पर ले रहे हैं। दो स्टेप वापस आएंगे, किस तरफ आएंगे, जिस तरफ से मुझे मेरी नई ऐड करी हुई नोड मिल जाए उस डायरेक्शन के अंदर वापस आएंगे दो स्टेप, और उसमें देखेंगे कि भाई वो कौन सी डायरेक्शन को फॉलो करते हुए जा रहा है। मान लो राइट राइट, किसी के राइट राइट में जाता जा रहा है, या किसी के लेफ्ट लेफ्ट में ही जाता जा रहा है, या किसी के लेफ्ट में गया फिर राइट में गया, या फिर किसी के पहले राइट में गया फिर लेफ्ट में गया। तो ये डायरेक्शन जैसी ही पता चलेगी हमें प्रॉब्लम प्रॉब्लम स्टेटमेंट पता चल जाएगी प्रॉब्लम स्टेटमेंट है क्या। और जैसी प्रॉब्लम स्टेटमेंट पता चलेगी हमें पता चल जाएगी हमें सॉल्यूशन क्या करना है। ठीक है, जब LR प्रॉब्लम होती है तो हम पहले इस वाली प्रॉब्लम को आर को पहले सॉल्व करते हैं। किससे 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 किससे, बोलो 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 भाई, राइट में प्रॉब्लम आई है तो उसको लेफ्ट रोटेट ही तो करेंगे ना हम, तो हम उसको उससे प्रॉब्लम करते प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं। आर को हम लेफ्ट रोटेशन के साथ सॉल्व करते हैं, और जैसे ही मेरे पास में लेफ्ट में प्रॉब्लम आती है तो हम उसको राइट रोटेशन के साथ प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं। सिमिलरली हम क्या करते हैं, जब हमारे पास में प्रॉब्लम जो है वो इसके अंदर आती है, राइट और लेफ्ट की आती है, तो हम क्या करते हैं, क्या करते हैं, बोलो बोलो बोलो, पहला क्या करते हैं हम, हम लेफ्ट जहाँ पर हमारे पास प्रॉब्लम आई है वहाँ पर हम राइट रोटेशन करते हैं, और जहाँ पर राइट रोटेशन राइट प्रॉब्लम आई है वहाँ पर हम लेफ्ट रोटेशन करते हैं। प्रॉब्लम को सॉल्व करने का तरीका हो हमारे पास में। ठीक है, ये चीज़ वन बाई वन हमने स्टेप बाय स्टेप देख ली है, पूरा ट्री ड्रॉ करके देख लिया है। भाई जितना प्रैक्टिस करोगे उतना इसमें आप चैंपियन होते चले जाओगे, आपको पता चल जाएगा कैसे हमें ट्री को बैलेंस करना है। इसके अंदर कोई आपसे प्रोग्राम बनाने के लिए नहीं देगा, आपसे ये कहेगा कि मेरे पास एक ट्री है तो मैं उसको कैसे बैलेंस करूंगा वो बताओ। इंटरव्यू के अंदर ये पूछेंगे, इसके ऊपर आपसे बात करी जाती है, कोई आपसे प्रोग्राम नहीं लिखवाने वाला। इसलिए आपको ये कॉन्सेप्ट बहुत स्लोली समझाया गया है, जिससे आप स्टेप बाय स्टेप सब कुछ देख सकें और ये जान सकें कि हमें क्या रूल्स फॉलो करने हैं, किन फैक्टर्स को देखना है और कैसे एक्चुअली में बैलेंसिंग होती है। तो आपको I think सब कुछ क्लियर हो गया है। कोई भी प्रॉब्लम है तो आप उसको कमेंट बॉक्स के अंदर अभी लिख दो इमीडिएटली, जिससे कि हम उसको आपको और बेटर वे के अंदर आगे फ्यूचर में बता सकें या और कोई नई वीडियो के अंदर लाकर आपको अच्छे से उसको समझा सकें। तो ये चीज़ क्लियर हो गई आपको। तो चलिए आगे बढ़ते हैं वीडियो के अंदर। तो चलो इंसर्शन हमने देख लिया है, अब बात करते हैं अपने Deletion के ऊपर। अगर हम कुछ भी AVL tree के अंदर डिलीट करते हैं तो भाई यार वहां पर भी तो बैलेंसिंग की जरूरत पड़ेगी ना, कि अगर मैं कुछ डिलीट करता जा रहा हूं उसकी वजह से तो हमारा ट्री इम्बैलेंस हो सकता है ना। तो यानी कि जो हमने अभी तक वहां पर सीखा था इंसर्शन के अंदर कैसे प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं, ऐसे ही कुछ रूल्स और रेगुलेशंस हैं हमारे पास में किसी भी ट्री के अंदर डिलीट करने के लिए, ठीक है ना। तो उनको भी समझेंगे और वो सिनेरियो कैसे आएगा ये देख के देखो। मान लो मैंने यहाँ पर डिलीट करा, ये सब है थ्री नोड यहाँ पर डिलीट कर दिया। डिलीट करके जैसे मैंने बैलेंसिंग फैक्टर चेक करा, सब अच्छा मिलेगा, आप देखोगे आपको एकदम बढ़िया मिलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, जीरो वन माइनस वन की रेंज में मिलेगा। मैंने फोर भी डिलीट कर दिया। अब दोबारा देखोगे तो हमारे पास में प्रॉब्लम जो है ना कहीं का इस जगह पर आ जाएगी कि यार यहाँ पर मेरे पास में कोई प्रॉब्लम आई डिलीट करने के बाद में इसका बैलेंसिंग फैक्टर खराब हो गया है, जो कि कितना आ गया मेरे पास में माइनस में टू। तो मेरे को यहाँ पर कुछ ना कुछ काम करना ही पड़ेगा, ठीक है ना। ये चीज़ आपको समझ में आ रही है। तो इस तरीके से हमारे इस पॉइंट पर ये आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कि कहाँ पर हमारी प्रॉब्लम आई है और इस तरह की प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे करा जाए। यहाँ पर कौन सी रोटेशन करें या इसको कैसे आइडेंटिफाई कराएं कि हमारे पास में कौन सा तरीका है इसको सॉल्व करने का, उस सब चीज़ को समझने के लिए हमारे पास में कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं। चलो उन रूल्स एंड रेगुलेशंस को देख लेते हैं कि वो रूल्स क्या हैं। फिर आप इसको, हम इसको स्टेप बाय स्टेप डिलीट करके देखेंगे, सेम प्रॉब्लम ले लेंगे हम, उसको स्टेप बाय स्टेप इसके अंदर हम नोड्स को डिलीट करते जाएंगे और आपको समझाते जाएंगे क्या-क्या हमने ऑपरेशंस करे, कौन-कौन से रूल्स लगाए, कौन-कौन से रोटेशंस करे, जिससे कि आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाएँ बहुत अच्छे तरीके से, ठीक है। तो यानी कि ये भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है समझने के लिए, इसमें भी रीबैलेंसिंग बहुत ज़्यादा होने वाली है। एग्जाम्पल भी हमने इस तरीके से लिया है कि आपके सारे के सारे इसके अंदर फैक्टर्स हम कवर कर पाएँ। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इन शॉर्ट उसके अंदर जो हमने सॉल्यूशंस करे थे वो बहुत सिंपल से थे, एक छोटी सी टेबल थी और उस टेबल को आपने याद कर लिया होगा आराम से है। ऑलमोस्ट सेम टाइप की चीज़ें ही हमारे पास में होती हैं यहाँ पर भी डिलीट करने के लिए, लेकिन थोड़े से रूल्स एंड रेगुलेशंस थोड़े से चेंज हो जाते हैं क्योंकि ऑलरेडी ट्री बना हुआ है और उसको हमें बैलेंस करना है। वहाँ पर इंसर्ट करनी थी नई चीज़ और फिर बैलेंस करना था, तो वो थोड़ा आसान था, ये थोड़ा सा और थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है। ऑल्दो ऑपरेशंस उसमें वही कांस्टेंट नंबर ऑफ ऑपरेशंस ही होने, इससे कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है कि यहाँ पर इसकी परफॉर्मेंस डिग्रेड होने वाली है, बट इसके अंदर क्या होने वाला है, इसके अंदर ऑपरेशन थोड़े कॉम्प्लिकेटेड होने वाले हैं। तो चलो आगे देखते हैं। तो अगर हमारे किसी भी ट्री के अंदर कोई भी Deletion होना है तो वो कहाँ पर होगा, आइदर लेफ्ट साइड होगा उस नोड के में या राइट साइड में होगा। ये चीज हम इसके अंदर आइडेंटिफाई करेंगे कि भाई जो मेरा Deletion हुआ है वो लेफ्ट में हुआ है या राइट में हुआ है। जैसे ही मैं इसको आराम से आइडेंटिफाई कर लूंगा कि भाई रोटेशन मेरा कहाँ पर हुआ है, उसके बाद मैं नेक्स्ट स्टेप पर जाऊंगा। नेक्स्ट स्टेप मेरा क्या कहता है कि मैं जहां पर वो Deletion हुआ है उसके राइट साइड में जाओ, सेम उसका सिबलिंग ढूंढो और उसके ऊपर उसका बैलेंसिंग फैक्टर काउंट करो। अगर वो बैलेंसिंग फैक्टर मेरे पास में जीरो है तो मेरे पास में वो प्रॉब्लम क्या हो जाएगी, RR प्रॉब्लम होगी। समझ में आ रही है बात? अगर मेरे जो डिलीट, जो नोड डिलीट हुई है उसके जो सिबलिंग है, राइट सिबलिंग है, क्योंकि लेफ्ट के अंदर डिलीट हुआ तो उसका जो राइट सिबलिंग है उसके ऊपर अगर बैलेंसिंग फैक्टर मेरे पास में वन आता है, बैलेंसिंग फैक्टर वन आता है तो वो मेरे पास में R R R L problem हो जाएगी। और अगर वहां पर उसका जो बैलेंसिंग फैक्टर माइनस वन आता है तो वो आर आर प्रॉब्लम हो जाएगी, ठीक है। और इन प्रॉब्लम्स को कैसे सॉल्व करते हैं ये आप अच्छे तरीके से जानते हैं। इनका सॉल्यूशन जो है आपने वो देखा था, वही सेम सॉल्यूशन है, ठीक है। आर आर प्रॉब्लम का सॉल्यूशन है एल रोटेशन, आर एल का सॉल्यूशन है R L rotation, R R का सॉल्यूशन है सिंगल एल रोटेशन। समझ में आ रही है? ये सिर्फ यहां पर तो सेम वही काम हो रहा है, बस इसके अंदर जो डिफरेंट चीज है वो है हमारे पास में ये वाला सेक्शन कि हमको ये आइडेंटिफाई करने का बस तरीका बदल गया यहाँ पर कि हम जो उसका सिबलिंग है वहां पर जाके चेक करते हैं कि भाई तुम्हारा बैलेंसिंग फैक्टर क्या है, और तुम्हारा बैलेंसिंग फैक्टर ये डिसाइड करेगा कि मेरी प्रॉब्लम क्या है। बात क्लियर हो गई है? तो चलो सेम चीज राइट साइड के अंदर भी होनी है। भाई देखो राइट साइड के अंदर से Deletion हुआ है उसके सिबलिंग का, यहाँ पर अगर बैलेंसिंग फैक्टर जीरो है तो वो LL प्रॉब्लम मानी जाएगी, और LL प्रॉब्लम का सॉल्यूशन होता है सिंगल राइट रोटेशन। ये रोटेशन है, ठीक है ना। यहाँ पर ये जो ग्रीन कलर के अंदर हम आइडेंटिफाई कर रहे हैं, यहाँ पर ये रोटेशन है, रेड कलर जो है हमारे पास में ये प्रॉब्लम स्टेटमेंट है, ठीक है ना। सिमिलरली अगर मेरे पास में राइट साइड में डिलीट हुआ है और उसके लेफ्ट चाइल्ड जो है या सिबलिंग जो है उसका बैलेंसिंग फैक्टर वन आता है तो उस प्रॉब्लम को हम कहेंगे LL प्रॉब्लम, और उसका सॉल्यूशन होगा सिंगल राइट रोटेशन करके हो जाएगा। और अगर मेरा जो राइट में Deletion हुआ है उसका लेफ्ट चाइल्ड या उसका जो सिबलिंग जो है उसका जो बैलेंसिंग फैक्टर माइनस वन है तो उसको जब ऐसे हम आइडेंटिफाई कर लेंगे तो वो कौन सी प्रॉब्लम हो जाएगी, वो LR प्रॉब्लम होगी, और इसका सॉल्यूशन जो हम पहले भी देख चुके हैं वो होगा मेरे पास में लेफ्ट एंड राइट रोटेशन का ही उसका सॉल्यूशन होगा। तो सेम चीज है, ओनली यहाँ पर आपका चेंज है, सिर्फ ये चेंज है आपका और कोई चेंज नहीं है, ये चेंज है आपका और कोई चेंज नहीं है, बाकी सब कुछ सेम है। क्या से सॉल्यूशन करना है, बस आइडेंटिफाई कैसे करना है वो तरीका बदला है। चलिए आगे चलते हैं और इंप्लीमेंट करते हैं, डिलीट करते हैं वन बाय वन एलिमेंट्स को। आपकी रेफरेंस के लिए मैंने ये जो है यहाँ पर रख दिया है आपके लिए, जिससे कि जब हम डिलीट कर रहे होंगे आप इजीली उसको देख पाओ और समझ पाओ कि हम क्या काम कर रहे हैं, इसलिए मैंने ये सब कुछ आपके लिए यहाँ पर डाल दिया है। स्टेप बाय स्टेप हम डिलीट करते जाएंगे। तो सबसे पहले हम डिलीट करते हैं थ्री को, ठीक है। जैसे ही थ्री डिलीट करते हैं तो क्या होगा, मैं यहाँ पर जाऊंगा और इस थ्री को हटा दूंगा यहाँ से। मैंने थ्री मैंने हटाया, ये लिंक हट गया, सब कुछ हो गया। यहाँ पर इसका बाद तो मेरे का जैसे ही मैंने कुछ चीज़ डिलीट किया मैं उसके पेरेंट को चेक करूंगा किसी का बैलेंसिंग फैक्टर खराब तो नहीं हुआ, और कहाँ तक जाऊंगा, रूट तक जाके देख लूंगा।
यहाँ पर जाके देखा क्या इसका बैलेंसिंग फैक्टर खराब हुआ, इसका हुआ भाई कोई खराब नहीं हुआ, यहाँ पर इसका बैलेंसिंग फैक्टर जीरो आया, left child zero, right child zero, zero minus zero zero, ठीक है। क्या इसका बैलेंसिंग फैक्टर खराब हुआ, इसका हुआ क्या मेरे पास में वन माइनस में टू, तो ये हो गया माइनस में वन, इसका भी खराब नहीं हुआ है मेरे पास में, ठीक है। ये चीज़ समझ में आ गई। उसके बाद यहाँ पर चेक कर लेते हैं, यहाँ पर हो गया two minus three, two minus three हमारे पास में आ गया माइनस वन, यहाँ भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, यानी कि मेरा बैलेंसिंग फैक्टर खराब बिल्कुल नहीं हुआ है। तो यहाँ तक मेरे को इसको थ्री को डिलीट करने में कोई प्रॉब्लम नहीं आई है। तो एक काम करते हैं, इसको क्लीन अप कर लेते हैं एंड नेक्स्ट एलिमेंट को डिलीट करते हैं। यानी कि ये वो केस हो गया जिसके अंदर हमने कुछ चीज डिलीट करी है और हमारे को रोटेशन नहीं करना पड़ गया है। तो फर्स्ट केस हमने ये चेक कर लिया है, चलो आगे बढ़ते हैं। तो मैं जो हमारी थ्री नोड है इसको भी मैं यहाँ पर डिलीट कर देता हूँ, रब कर देता हूँ, जिससे मेरे पास में जो रिमेनिंग ट्री है वो ये रह जाएगा, ठीक है। तो चलो आगे चलते हैं और आगे डिलीट करते हैं अपनी फोर को, ठीक है ना। एक साइड से करते जा रहे हैं और नेक्स्ट एलिमेंट हम डिलीट करने वाले हैं फोर। और अब देखते हैं क्या होता है। जैसे ही मैं इस फोर को डिलीट करता हूं यहाँ से, ये भी मेरे पास में खत्म हो जाएगा। अब बैलेंसिंग फैक्टर तो डेफिनेटली इफेक्ट होने वाला है, किसका होने वाला है मेरे भाई, फाइव का होने वाला है। कैसे होने वाला है, लेफ्ट में मेरे पास जीरो, राइट में मेरे पास में टू, लेफ्ट माइनस जीरो, तो ये हमारे पास आ जाएगा माइनस टू। तो भाई मेरे को पहली नोड मिल गई है जहां पर क्या हुआ है, मेरा बैलेंसिंग फैक्टर खराब हुआ है। ये चीज समझ में आ गई है, यहाँ पर आपका क्लियर हो गया। तो मैं इसको लिख देता हूँ, बैलेंसिंग फैक्टर को छोड़ देता हूँ लिखा हुआ, जिससे कॉम्प्लिकेशंस कम रहें थोड़ी सी। अब सेकंड पॉइंट क्या था, देखो हमने यहाँ पर देखा था कि मेरे पास में जैसे ही हमें ये पता चलता है कि बैलेंसिंग फैक्टर कहाँ पर खराब हुआ है, तो मैं क्या करता हूँ, ये देखता हूँ कहाँ पर Deletion हुआ है। मेरे भाई ये लेफ्ट के अंदर Deletion हुआ है, ठीक है। पहले तो मेरे को पता चल गया लेफ्ट के अंदर Deletion हुआ है, तो मैं इस लेफ्ट पार्ट में चला गया। अब जो सेकंड रूल था वो ये कहता है कि उसके जो सिबलिंग है वहां पर जाके देखो कि भाई उसका बैलेंसिंग फैक्टर क्या है। तो यानी कि इस फोर का जो सिबलिंग था वो कौन था, वो था हमारे पास में ये टेन, ये टेन इसका वो था सिबलिंग था। तो इस टेन का जो बैलेंसिंग फैक्टर है वो क्या है, देखो लेफ्ट के अंदर वन है माइनस राइट के अंदर वन है, तो यानी कि इसका बैलेंसिंग फैक्टर आ गया जीरो। तो अल्टीमेटली यहाँ पे अगर देखोगे तो मुझे एल जीरो करना है, एल जीरो मेरी प्रॉब्लम आइडेंटिफाई हो गई है। मैं इसको क्लीन करके एक बार दोबारा हाईलाइट कर देता हूँ। तो यहाँ पर मेरी एल जीरो प्रॉब्लम आइडेंटिफाई हो गई है कि मेरे लेफ्ट के अंदर Deletion हुआ और जो उसका सिबलिंग है उसका बैलेंसिंग फैक्टर जीरो है। ये चीज़ क्लियर हो गई है यहाँ पर। और मेरा ये सिबलिंग वो है वो ये है, ये हमने आइडेंटिफाई कर लिया, यानी कि प्रॉब्लम आइडेंटिफाई हो गई। प्रॉब्लम क्या है मेरे पास में, प्रॉब्लम है भाई R R problem. R R problem का सॉल्यूशन क्या होता है, सिंगल लेफ्ट रोटेशन। और सिंगल लेफ्ट रोटेशन कहां पर होगा मेरे पास में, जहां पर मेरा बैलेंसिंग फैक्टर खराब हुआ था। बैलेंसिंग फैक्टर खराब कहाँ पर हुआ था? यहाँ पर खराब हुआ था। यानी कि सिंगल लेफ्ट रोटेशन कहाँ पर होगी? यहाँ पर ही होगी। यानी कि जो यहाँ पर रोटेशन होने वाली है वो क्या होने वाली है? लेफ्ट रोटेशन होने वाली है। तो क्या होने वाला है थोड़ा सा क्लीन कर लेता हूँ, फिर बताता हूँ आपको। मैं पहले इसको नोड को डिलीट कर देता हूँ। मैंने नोड डिलीट कर दिया यहाँ पर। ये थोड़ा सा क्लीन अप कर लेते हैं इससे कि आपको समझ में आ जाए। तो मेरे पास में यहाँ पर लेफ्ट रोटेशन होना है, ठीक है। लेफ्ट रोटेशन के बाद हमारे पास इंटरमीडिएट जो ट्री बनेगा वो क्या बनेगा, मेरा फाइव जो है वो यहाँ पर चला जाएगा, ठीक है। उसके बाद में क्या होगा, टेन मेरे पास में ऊपर आ जाएगा, इलेवन मेरा इसी के साइड में ही रहेगा, राइट साइड ही रहेगा, और एट मेरा कहाँ चला जाएगा, एट मेरा यहाँ पर चला जाएगा। ये चीज़ क्लियर हो गई है यहाँ पर, ठीक है। इसका पेरेंट टेन का पेरेंट अब कौन बनेगा, फिफ्टीन बनेगा। ये मेरे पास इधर ही आ गया और बाकी का ट्री सेम रहेगा, उसको मैं फटाफट लिख देता हूँ आपके लिए। तो ठीक है, हमारे पास में अब ये ट्री बन गया है, बाकी को मैं डिलीट मार देता हूँ और आगे बढ़ते हैं। और अब हम एक काम करते हैं, अब हम डिलीट करते हैं अपने इलेवन को, ठीक है। जैसे मैं इस इलेवन को यहाँ पर डिलीट करूँगा तो मेरे पास में क्या होगा, बैलेंसिंग फैक्टर किसका ख़राब होगा, इसका मेरा बैलेंसिंग फैक्टर ख़राब हो जाएगा। कैसे ख़राब होगा, two minus zero equal to two. तो मेरे पास में बैलेंसिंग फैक्टर यहाँ पर कितना आ जाएगा, टू आ जाएगा। टू आने की वजह से क्या होगा, अब मेरा नेक्स्ट स्टेप क्या होगा कि भाई आप एक काम करो, इसका जो सिबलिंग है जो कि कौन है, ये फाइव है इसका सिबलिंग, इसका बैलेंसिंग फैक्टर चेक करो। इसका बैलेंसिंग फैक्टर कितना हो जाएगा, zero minus one equal to minus one, ठीक है। तो इसका बैलेंसिंग फैक्टर मेरे पास में माइनस वन हो गया, मैं क्लीन करके लिख लेता हूँ इसको, माइनस वन हो गया। Deletion कहाँ पर हुआ मेरा, राइट साइड में, तो मैं कहाँ जाऊँगा, राइट साइड में, ठीक है। बैलेंसिंग फैक्टर जो है उसके सिबलिंग का कितना है, माइनस वन, तो यहाँ पर माइनस वन किसका हो गया, इसका हो गया, ठीक है। यहाँ से इधर गए और इस प्रॉब्लम कौन सी हो गई है, ये मेरे पास में LR प्रॉब्लम हो गई है। इसका सॉल्यूशन भी क्या है मेरे पास में, LR प्रॉब्लम का सॉल्यूशन LR पर सॉल्यूशन ही है, जो हम आप ऑलरेडी यहाँ पर देख ही चुके हैं। तो यानी कि अब क्या होगा, कहाँ पर ये LR रोटेशन होगा, भाई इधर ही तो होगा यहाँ पर, क्योंकि मेरे पास में प्रॉब्लमेटिक एरिया ये है, ठीक है। अगर प्रॉब्लमेटिक एरिया ये है तो यहीं पर ही मेरे पास में रोटेशन होगा, यहाँ पर मेरा बैलेंसिंग फैक्टर खराब हुआ था। तो एक काम करते हैं, थोड़ा ये जो नोड को क्लीन कर लेते हैं और साफ साफ ट्री को छोड़ देते हैं। ये मैं यहाँ पर इसको क्लीन कर देता हूँ। तो प्रॉब्लम स्टेटमेंट मेरे पास यहाँ पर क्या आ गई है, एल एंड आर। सॉल्यूशन क्या होगा, जो मेरा आर है इसको मैं लेफ्ट रोटेट करूँगा, ठीक है। तो ये क्या बन जाएगा मेरे पास में, ये कुछ इस तरीके का बन जाएगा मेरे पास में। एट आएगा यहाँ पर लेफ्ट रोटेशन के बाद में, इसके नीचे यहाँ पर फाइव आ जाएगा और यहाँ पर आ जाएगा टेन, ठीक है ना। तो ये कौन सी प्रॉब्लम बन गई है यहाँ पर, ये बन गई है मेरे पास में एल एल, और कहाँ पर ये प्रॉब्लम, इस जगह पर। तो यहाँ पर क्या एक सिंगल राइट रोटेशन होगा। मैं इसको यहाँ पर लेकर चला जाता हूँ, मैं इसको यहाँ पर प्रेजेंट करके दिखाता हूँ आपको। तो किस तरीके से हो रहा है यहाँ पर, ये टेन मेरे पास में यहाँ पर आ गया, उसके लेफ्ट के अंदर हमारे पास में सिंगल रोटेशन के बाद एट आ गया और उसके लेफ्ट में मेरे पास में फाइव आ गया, ठीक है ना। अब यहाँ पर देख रहे थे, यहाँ पर ऑलरेडी जो प्रॉब्लम थी वो क्या थी, यहाँ पर लेफ्ट रोटेशन था और यहाँ पर भी ये अगर देखा जाए इंटरमीडिएट अगर इसको देखा जाए तो ये भी हमारे पास में एक एल एल प्रॉब्लम हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पर हमारे पास में Deletion हुआ था। तो एल एल प्रॉब्लम का सॉल्यूशन क्या होता है, सिंगल राइट, जो कि कहाँ पर होना है, यहाँ पर होना है, यानी कि इसका एक रोटेशन होना है यहाँ पर। तो इंटरमीडिएट क्या बनेगा हमारे पास में, एट टेन चले जाएगा इसके पास साइड में यहाँ पर राइट में, और फाइव चले जाएगा मेरे पास में यहाँ पर। ये बात क्लियर हो गई है, ठीक है। और ये कहाँ पर अटैच हो जाएगा, ये ऑलरेडी हमारे पास में प्रीवियस जो हमारे पास में ट्री है उसके साथ में ऐड हो जाएगा जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग है, और बाकी बचा हुआ सेम ट्री वही बनेगा, ठीक है ना। मैं इसको फटाफट आपके लिए लिख देता हूँ यहाँ पर। तो मेरा जो यहाँ पर ये सब ट्री हमने बनाया था ये मैंने मूव करके इधर लिख दिया है आप लोगों के लिए, आप इसको आराम से यहाँ पर देख सकते हो। मैं बोर्ड को थोड़ा क्लीन कर लेता हूँ और नेक्स्ट एलिमेंट को हम डिलीट करते हैं इसके बाद। तो नेक्स्ट एलिमेंट हम डिलीट करने वाले हैं वो है नाइनटीन, ठीक है ना। तो हम इस नाइनटीन को यहाँ पर डिलीट करेंगे। बैलेंसिंग फैक्टर चेक कर लेते हैं, यहाँ पर इसका जीरो रहेगा, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पर इसका रहेगा zero, sorry one minus two, it's minus one, कोई दिक्कत नहीं। इसका रहेगा two minus three minus one, कोई दिक्कत नहीं है। इसका ज़ीरो, इसका ज़ीरो, इसका ज़ीरो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पर हमारे पास में नाइनटीन डिलीट करने पर कोई भी दिक्कत नहीं आ रही है। इस केस में हमें बैलेंसिंग की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, तो इसको हम हटा देते हैं यहाँ पर से। अब डिलीट करते हैं टेन को, ठीक है। ये वाला टेन हम यहाँ पर डिलीट कर लेते हैं। जैसे ही इसको डिलीट करेंगे यहाँ पर तो क्या होगा हमारे पास में, इसका बैलेंसिंग फैक्टर मेरे पास में ज़ीरो है, इसका वन है, इसका two and three minus one है, इसका यहाँ पर बैलेंसिंग फैक्टर हमारे पास में one and two minus one है, इसका ज़ीरो है, इसका भी ज़ीरो है एंड इसका भी ज़ीरो है। कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी टेन को भी डिलीट करने के अंदर, तो इसको भी हटा देते हैं हम, क्लीन कर लेते हैं यहाँ से और यहाँ पर टेन को हटा देते हैं। आगे बढ़ते हैं, इसके बाद हम डिलीट करते हैं अपने फाइव को, ठीक है। मेरा ये फाइव है, इसको मुझे डिलीट करना है। मैंने इसको जैसे ही डिलीट किया तो इसको प्रॉब्लम आएगी, इसको तो प्रॉब्लम नहीं आ रही, इसका बैलेंसिंग फैक्टर तो वन ही रह जाएगा, one minus zero, rather zero ही रहेगा, किसके राइट राइट लेफ्ट के अंदर कोई भी नहीं है, ज़ीरो रहेगा इसका बैलेंसिंग फैक्टर। इसका बैलेंसिंग फैक्टर इफेक्ट हो जाएगा यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर हमारे पास में one minus three equal to minus two, ये हमारे पास में बैलेंसिंग फैक्टर आया। डिलीट हमने कहाँ पर किया, लेफ्ट में किया, ठीक है, ये हमने देख लिया इसके अंदर। इस हाइट पर जब हम देख रहे थे यहाँ पर कोई नोड है ही नहीं, इसका कोई सिबलिंग यहाँ पर है नहीं, तो यानी कि बैलेंसिंग फैक्टर वहाँ पर जीरो ही मानेंगे हम, तो यानी कि यहाँ पर ये जीरो हो गया, लेफ्ट के अंदर जीरो लेके चलेंगे। प्रॉब्लम क्या हुई है मेरे पास में, ये आर आर प्रॉब्लम मानी जाएगी अब, और इसका सॉल्यूशन क्या है, सिंगल लेफ्ट सॉल्यूशन, ठीक है, सिंगल लेफ्ट रोटेशन कहाँ पर, जो हमारे पास में ये जहाँ पर बैलेंसिंग फैक्टर खराब हुआ है वहाँ पर मुझे सिंगल लेफ्ट रोटेशन करनी पड़ेगी और उसके बाद में यहाँ बैलेंसिंग हो जाएगी।
रोटेशन कर लेते हैं, क्या आता है यहाँ पर, जैसे इसको रोटेट करेंगे नया रूट मेरे पास बन जाएगा 22, उसके लेफ्ट में मेरे पास में आ जाएगा 15 एंड 15 के लेफ्ट में मेरे पास में आ जाएगा 8, इसके राइट में वही सेम ट्री रहेगा हमारे पास में 29, ठीक है, इसके लेफ्ट में आएगा 27 एंड इसके बाद आएगा 31। अब ये जो 15 है ये कहाँ पर जाएगा, ये डी अटैच हो गया, rather this is consider this as 16, क्योंकि 15 ऐसा हो नहीं सकता यहाँ पर, ये 16 है, ठीक है, इसको 16 लेके चलो। तो ये जो 16 है मेरा ये कहाँ पर जाएगा, ये मेरे इसके राइट में चला जाएगा, ठीक है। ये चीज़ क्लियर हो गई, वो थोड़ी क्वेश्चन के अंदर गड़बड़ हो गई थी, बाकी चलो ठीक है, यहाँ पर 16 आएगा। ये चीज़ क्लियर हो गई है। तो मेरा नया ट्री बन गया ये। इसका अगर हम बैलेंसिंग फैक्टर चेक करेंगे तो भाई सब जगह से जीरो, कम्प्लीटली बैलेंस ट्री बन गया है ये। अब इसके अंदर फिर छेड़छाड़ स्टार्ट करते हैं, एलिमेंट्स को डिलीट करते हैं और सिनेरियोज देखते हैं कौन कौन से हम कवर अप कर सकते हैं। थोड़ा क्लीन अप कर लेता हूँ। तो चलिए आगे डिलीट करते हैं 8 को। 8 को डिलीट करने से क्या होगा मेरे पास में, जैसे मैंने 8 को डिलीट किया किसी का बैलेंसिंग फैक्टर ख़राब होगा, किसी का ख़राब नहीं होना। यहाँ पर आना है हमारे पास में माइनस वन, यहाँ पर आना है मेरे पास में ज़ीरो, ज़ीरो, ज़ीरो एंड ज़ीरो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसको डिलीट कर दिया, आगे बढ़ते हैं। इसके बाद डिलीट करते हैं हम अपने 16 को। जैसे ही हम 16 को यहाँ पर डिलीट करेंगे, चेक करते हैं किसी का बैलेंसिंग फैक्टर ख़राब होता है, इसका हो जाता है ज़ीरो हो जाएगा डिलीट होने के बाद में, इसका हो जाएगा one minus two minus one, इसका ज़ीरो ज़ीरो एंड ज़ीरो, कोई प्रॉब्लम नहीं आई। इसको भी हम इजीली डिलीट कर सकते हैं, हटा देते हैं इसको भी यहाँ पर से। ये हमने हटा दिया, बैलेंसिंग फैक्टर कोई प्रॉब्लम नहीं कर रहा है और हमारा ट्री अभी भी पूरा का पूरा बैलेंस्ड है। अब एक काम करते हैं, हम 15 को डिलीट करते हैं यहाँ पर, ठीक है ना, एक साइड से पूरा का पूरा ट्री हम डिलीट कर देते हैं। जैसे हम यहाँ पर 15 को डिलीट करते हैं, बैलेंसिंग फैक्टर डेफिनेटली इफेक्ट होगा, इसका हो जाएगा माइनस टू, क्योंकि लेफ्ट के अंदर जीरो, राइट के अंदर टू, तो माइनस टू आ गया। यहाँ पर इसका बैलेंसिंग फैक्टर जीरो है, जीरो है एंड जीरो है। तो अब ये हमारे पास में सिनेरियो बन गया है जिसके अंदर हमें बैलेंसिंग की जरूरत करनी पड़ेगी, हमें रोटेशंस करने पड़ेंगे, अपना ट्री को रीबैलेंस करना पड़ेगा। तो चलिए इसको बैलेंस करते हैं। यहाँ पर जाके सिंपल आपने अपना क्या रूल देखना है, Deletion कहाँ पर हुआ, लेफ्ट के अंदर हुआ, लेफ्ट के अंदर Deletion हुआ, इसका जो सिबलिंग है उसका यहाँ पर बैलेंसिंग फैक्टर कितना है, जीरो है, तो यानी कि ये हमारे पास में लेफ्ट के अंदर Deletion हुआ और जीरो मेरे पास में उसका सिबलिंग का जो है बैलेंसिंग फैक्टर है। तो हमारे पास में प्रॉब्लम कौन सी हो गई है, RR प्रॉब्लम। उसका सॉल्यूशन क्या है, left rotation. तो सिंगल left rotation कहाँ पर होना है, प्रॉब्लम आई थी मेरे पास में यहाँ पर, प्रॉब्लम जब यहाँ पर आई है तो सिंगल left rotation हमारे पास में यहाँ पर ही होना है, तो इसका सिंगल left rotation यहाँ पर हो जाएगा। तो हमारे पास में ट्री क्या बन जाएगा, अब ट्री बन जाएगा कुछ इस तरीके से, 22 मेरा यहाँ पर आ जाएगा, 29 मेरा नया रूट बन जाएगा, ये इसका लेफ्ट चाइल्ड बन गया, 31 यहाँ पर इसका राइट चाइल्ड था ही, ठीक है, 27 अब बेघर हो गया, 27 को मैं यहाँ पर लगा दूंगा जो कि इसके राइट में आ जाएगा। क्लियर सी बात है। तो मेरा नया ये ट्री बन गया, ठीक है। इसका बैलेंसिंग फैक्टर चेक कर लेते हैं क्या सही है कि नहीं है, सब जगह सही है, इसका जीरो, माइनस वन, इसका हमारे पास में वन एंड इसका ज़ीरो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ट्री हमारा बढ़िया चल रहा है। तो ये हमारा बैलेंस ट्री है। आगे डिलीट करके देखते हैं। देखो अब आपने देख लिया लगभग सारा का सारा ट्री आपने डिलीट कर ही लिया है। अब इसका पूरा ऑलमोस्ट बैलेंस ट्री ही आने वाला है ये सारा का सारा। जैसे ही आप इसमें से कुछ भी डिलीट करेंगे, आपने सारी की सारी कंडीशंस यहाँ पर देख ली हैं, कैसे हम यहाँ पर मूव करते हैं, इन रूल्स को चेक करते हैं और उन रूल्स के बेसिस पर हम अपने ऑपरेशंस करते हैं, ठीक है ना। आपने ये सब कुछ अच्छे से यहाँ पर देख ही लिया है। तो इस तरीके से हमारे पास में डिलीशंस होता है, इंसर्शंस भी आपने बहुत अच्छे तरीके से देख लिए थे, ठीक है ना। अब इसके अंदर ओवरऑल फायदा क्या हुआ, देखो यार AVL tree जो है हमें हमेशा जो डाटा दे रहा है वो कहाँ पर दे रहा है, हमेशा इधर दे रहा है, लॉग एन का डेटा दे रहा है, ठीक है ना। ये मेरे पास में जो लॉग एन है ये हमारे पास में ड्रीम है, ये हमें अचीव करना होता है किसी भी एल्गोरिदम को बनाते टाइम पर। अगर हम डेटा जो है लॉग एन के अंदर देते हैं, ये मोस्ट एफिशिएंट वेज के अंदर आता है। ऑल्दो ये हमेशा कम है कांस्टेंट टाइम से, बट स्टिल ये जो है लॉग एन जो है बहुत बेहतरीन है, बहुत बेहतरीन परफॉर्मेंस देता है, क्योंकि बहुत ना लेस नंबर ऑफ हमारे पास में ऑपरेशंस हो रहे होते हैं, ट्रेवर्सल्स हो रही होती है किसी भी चीज़ को आइडेंटिफाई करने के लिए। तो ultimately with this AVL trees हमारी जो कॉम्प्लेक्सिटी है वो ग्रीन जोन के अंदर आ जाती है, और इस ग्रीन जोन के अंदर जो कॉम्प्लेक्सिटी आएगी वो अच्छी परफॉर्मेंस करेगी, और जब भी हमारे पास में कोई रियल लाइफ प्रॉब्लम्स आएंगी हम उसको इसी रीजन के अंदर रखना पसंद करेंगे। जनरली हमारे पास में जो भी इंटरव्यूज के अंदर क्वेश्चंस आते हैं वो हमें इस रीजन्स के अंदर से दिए जाते हैं कि यहाँ पर इन रीजन के अंदर हमारे पास में क्वेश्चन दिया जाए और हमसे कहा जाए कि इसको हम कैसे बेटर बना सकते हैं, कैसे इसको ऑप्टिमाइज कर सकते हैं, जो कि हमें बेसिकली binary search tree के अंदर क्वेश्चन पूछा जाएगा। अगर आपसे किसी ने BST पूछ लिया है तो ये मान के चलो आपको इंटरव्यू के अंदर उसको AVL tree बनाना ही पड़ेगा, रेड ब्लैक ट्री बनाना ही पड़ेगा, उसको वो पूरे रूल्स रेगुलेशन समझाने पड़ेंगे, कैसे इंसर्शन हो रहा है, कैसे रीबैलेंसिंग हो रही है, कैसे बैलेंसिंग फैक्टर देखा जा रहा है, क्या प्रॉब्लम स्टेटमेंट बनी है, क्या उसका सॉल्यूशन बना है, Deletion के अंदर भी सेम कंडीशन, उसको पूरी तरह समझाना पड़ेगा जिससे उसको समझ में आ जाए कि आप सब कुछ जानते हैं कैसे ट्री के अंदर काम हो रहा है, कैसे हम अपने डेटा को क्विक वेब के अंदर लेकर आ रहे हैं। तो इसलिए ये सारी की सारी चीजें समझनी बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है। आप यहाँ पर देख सकते हो, आपने यहाँ पर जब इसको कंपेयर करके देखा, binary search trees के अंदर देखा, तो हमारे पास में जो ये एवरेज केस है, एवरेज केस के अंदर ये लॉग एन के अंदर हमारे पास में ऑर्डर ऑफ लॉग एन के अंदर दे रहा था। बस वर्स जब केस हमारे पास में आता है उस केस के अंदर ये order of n, order of n and order of n दे रहा था, ठीक है ना। ये इसके साथ प्रॉब्लम थी। बट अगर हम यहाँ पर अपना AVL tree चेक कर लेते हैं जो हमने अब यहाँ पर बनाया, ये भाई मेरा सब कुछ एवरेज केस हो, वर्स्ट केस हो, कोई का भी, कोई सा भी केस हो भाई, ये हमेशा ही ऑर्डर ऑफ लॉग एन के अंदर ही तुम्हें डेटा देगा।
ये इसकी बेहतरीन बात है। तो पूरी वीडियो के अंदर हमने ऑलमोस्ट सारी चीज़ें कवर अप कर ली हैं, पूरा का पूरा AVL tree को अच्छे तरीके से समझ लिया है, AVL tree के अंदर क्या-क्या होते हैं, कैसे ऑपरेशंस होते हैं, क्या BST से प्रॉब्लम थी, क्या इसके अंदर हमने सुधार किया, कैसे उसके अंदर हम कोई भी डेटा इंसर्ट करते हैं, कैसे उसके अंदर डिलीट करते हैं। तो ऑलमोस्ट आपको पूरा AVL tree समझ में आ चुका है। अगर इसके बाद भी आपकी कोई भी क्वेरीज हैं, कोई भी प्रॉब्लम्स हैं, उनको हमारे कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर लिखिए। यहाँ पर पूरा एक्सप्लेन करके लिखिए आपको प्रॉब्लम क्या है, हम उसको नेक्स्ट वीडियो के अंदर कवर अप करने की कोशिश करेंगे। आपके सारे के सारे डाउट्स को क्लैरिफाई करने की पूरी कोशिश करेंगे, आपको ये समझने की कोशिश करेंगे कि आपको कहाँ पे प्रॉब्लम आ रही है और उसी हिसाब से वीडियोस को भी बनाने की कोशिश करेंगे। तो अपने क्वेरीज को यहाँ पर जो है देते रहिए, अपने क्वेरीज को हमें यहाँ पर कमेंट बॉक्स के अंदर बताते चाहिए, हमारे साथ जुड़े रहिए, हमारी वीडियोस को शेयर करिए, कमेंट करिए, हमारे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्तों को भी बताइए। यहाँ पर इस प्लेटफॉर्म पर जैसे ही आप आएंगे, हम आपका एक ग्रुप बनाएंगे, पूरा एक ग्रुप बनाने की पूरी कोशिश करी जा रही है। उस ग्रुप के अंदर आप और आपके कंप्यूटर एक साथ होंगे और इससे आप ये एनालाइज कर पाएंगे कि आपका लेवल क्या है और आपको कितनी मेहनत करने की यहाँ पर अभी जरूरत बची है अपने इंटरव्यूज को क्रैक करने के लिए या कोई भी अपनी ड्रीम कंपनी में वहां पर पहुंचने के लिए। तो इसलिए आप यहाँ पर अपना इन्वॉल्वमेंट पूरा दिखाएं, आपके कोई भी क्वेरीज हैं उनको यहाँ पर जरूर डालें। आपके हो सकता है जो फ्रेंड्स हैं जो और इन वीडियोस को देख रहे हैं वो भी आपको हेल्प आउट करें और आपको एक अच्छा प्रोग्रामर बनने में हेल्प करें। तो इसी के साथ वीडियो को एंड करते हैं। तो keep coding, keep practicing, spend time with your parents, family and love ones. खूब खेलो, मस्ती करो, कोडिंग बहुत ज्यादा करो और प्रैक्टिस जितना ज्यादा कर सकते हो उतना ज्यादा करो। जितना आप इसके बारे में सोचोगे, जितने आप लॉजिक्स के बारे में सोचोगे और क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करोगे, लीट कोड्स के बारे में प्रैक्टिस करोगे, आपके लिए बेहतर होगा, आप कॉन्फिडेंट फील करोगे। तो इसी के साथ जब तक हम नेक्स्ट वीडियो को लेकर आते हैं, इस वीडियो को एंड करते हैं। Till then take care, bye bye.